हेलो एवरीवन, वेलकम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे प्लेटफॉर्म के ऊपर। मैं piyush parashar आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हम पढ़ रहे हैं strength of material. Strength of material के अंदर हमारी चल रही है chapter number 2, normal stress strain के concept and properties of material. तो इससे जस्ट पहले वाले क्लास में आपने स्ट्रेस स्ट्रेन के बारे में सीखा related to mild steel. Hysd का भी स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का आइडिया दिया था हमने आपको। इलास्टिसिटी की क्या कॉन्सेप्ट होती है इसका आइडिया दिया था आपको हमने। फिर डक्टिलिटी ब्रिटलनेस का क्या कॉन्सेप्ट होता है इसका आइडिया दिया था हमने, है ना। कार्बन किस तरह से डक्टिलिटी को अफेक्ट करता है, कार्बन कंटेंट स्टील में, इस चीज का आइडिया दिया था हमने। तो ये सारा जानकारी आपके पास है पर्याप्त रूप में। अब यहां से हम आगे बढ़ते हैं। देखिए किताब कॉपी में लिखा हुआ होता है बहुत सारा चीज, लेकिन उससे हमको मतलब नहीं है। हमें मतलब है अपना कंटेंट क्या है, अपना माइंड में क्या है, है ना। तो उसी ऑर्डर में बिट बाय बिट चीजों को हम लोग यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करते हैं, अच्छे से चीजों को पढ़ते हैं। तो आप साफ सुथरे ढंग से जितना भी पढ़ाया जाए लिखवाया जाए उसका नोट्स बनाते चलिएगा, ये ही आपको एग्जाम में सफलता दिलाएगी। ठीक है, चालू करें, चालू करते हैं। Hysd का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व के ऊपर थोड़ा डिस्कशन कर लेता हूं। जैसे माइल्ड स्टील के ऊपर हमने कर लिया, उसमें उसके सारे पार्ट पुर्जे डिस्कस कर लिए, प्रोपोर्शनलिटी लिमिट, इलास्टिक लिमिट, फिर आपका upper yield point, lower yield point, yield plateau, strain hardening, necking, सारा कुछ हमने डिस्कशन कर लिया, लिखवा दिया आपको पॉइंट। अब थोड़ा Hysd का हम बात करते हैं, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का। देखिए Hysd stress strain curve जो होता है ना, वो भी आपको ऐसा दिखेगा। देखिए इनिशियली उसमें भी स्ट्रेट पोर्शन रहेगी अप टू प्रोपोर्शनल लिमिट, ये एकदम स्ट्रेट रहेगा, ठीक है। प्रोपोर्शनल लिमिट तक तो लीनियर जो बिहेवियर होता है वो होता है लीनियर प्रोपोर्शनल लिमिट तक, चाहे वो Hysd हो या माइल्ड स्टील हो। तो लेट्स सपोज यहां तक प्रोपोर्शनल लिमिट आ गई, प्रोपोर्शनल लिमिट के जस्ट ऊपर इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट होगा, तो ये इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट मान लो, इसके जस्ट ऊपर कहीं यील्ड वाला पॉइंट होगा, है ना, यील्ड वाला पॉइंट, ये लेट्स सपोज यील्ड वाला पॉइंट वहां पे आ गया। उसके बाद फिर ये कर्व अल्टीमेट पॉइंट दिखाएगा आपको, उसके बाद फिर जस्ट अल्टीमेट पॉइंट के बाद ही फ्रैक्चर। एक मिनट, इसको थोड़ा डाउन कर लेते हैं। ये अल्टीमेट पॉइंट रीच हो गया, तो इसके बाद ये फ्रैक्चर। एक मिनट बाबू, ये ऐसा, ये अल्टीमेट पॉइंट हो गया। मतलब यहाँ पे अब मैं आपको पॉइंट दिखा देता हूँ। यहां तक मान लीजिए ये पॉइंट है A, this is your proportional limit. यहां पर कहीं पे पॉइंट है B, that is your elastic limit. Let suppose यहां पर कहीं पर पॉइंट है, कोई एक पॉइंट है C, that is your yield point. यहां पर कोई एक पॉइंट है जिसको हम बोलते हैं अल्टीमेट पॉइंट यू। यहां पर कोई एक पॉइंट है जिसको हम बोलते हैं फ्रैक्चर पॉइंट एफ।
तो इस तरह का कुछ कर्व बनता है Hysd के केस में। तो Hysd के केस में एक चीज आप डिफरेंस नोट करोगे तो यील्ड प्लेट्यू यहाँ पे नहीं है, यील्ड प्लेट्यू नहीं है। जैसा आपका माइल्ड स्टील के केस में जो कि लो कार्बन स्टील था जिसकी डक्टिलिटी हाई होती है, है ना, उस केस में आप देख रहे थे स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व, तो इस तरह से लीनियर वेरिएशन गया अप टू प्रोपोर्शनल लिमिट, फिर इलास्टिक लिमिट, फिर upper yield point, lower yield point, एक किंक देखने को मिला, उसके बाद फिर ये यील्ड प्लेट्यू, फिर स्ट्रेन हार्डनिंग, फिर अल्टीमेट पॉइंट, फिर नेकिंग, स्ट्रेन सॉफ्टनिंग, फिर फ्रैक्चर, ऐसा इस तरह का। तो यहां पर यील्ड पॉइंट आपका डिफाइंड था, आप ऑब्जर्व कर पा रहे थे क्योंकि स्ट्रेस स्ट्रेन जो ग्राफ था, है ना, जो ये ग्राफ प्लॉट होके आ रही है, वहां पे किंक देखने को मिल रहा है आपको, दिस पर्टिकुलर एरिया एक किंक देखने को मिल रहा है। सो यहां पर यील्ड पॉइंट इस मटेरियल की डिफाइंड थी और इस लेवल के करस्पॉन्डिंग, इस यील्ड प्लेट्यू के करस्पॉन्डिंग जो भी स्ट्रेस आपको मिल रही थी उसी को हम yield stress of material define कर रहे थे एज एफ वाई। लेकिन हाई स्ट्रेंथ स्टील में Hysd स्टील का क्या मतलब है, high yield strength deformed bar Hysd, है ना। तो ये हाई स्ट्रेंथ स्टील है बेसिकली, इसमें कार्बन परसेंटेज ज्यादा है इसलिए इसका यील्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगा कहीं ना कहीं। कार्बन परसेंटेज ज्यादा होने के कारण इसकी डक्टिलिटी कम है, कहीं ना कहीं डक्टिलिटी कम है तो at the same time brittleness इसका ज्यादा है, लेकिन इलास्टिक प्रॉपर्टीज इसके ज्यादा है। क्यों? इसका इलास्टिक लिमिट माइल्ड स्टील के इलास्टिक लिमिट से कहीं ज्यादा है, ऊपर है, इसलिए अप टू इलास्टिक लिमिट ये ज्यादा लोड को कैरी कर सकता है। समझ में आ रहा है? तो ज्यादा लोड कैरी कर रहा है मतलब उसके प्रोपोर्शनल में डिफॉर्मेशंस वगैरह भी होंगे, है ना। तो इलास्टिक प्रॉपर्टी ये ज्यादा शो करेगा। हाई स्ट्रेंथ स्टील जो होते हैं इसका इलास्टिक बिहेवियर ज्यादा होता है। इसका एग्जांपल मैंने बताया था आपको, जो स्प्रिंग हम बनाते हैं वो हाई टेंसाइल स्टील को यूज करके बनाते हैं and they are highly elastic, समझ रहे हो? तो इलास्टिसिटी एंड डक्टिलिटी में डिफरेंस था। ओके, ये चीज मैंने आपको समझा रखा था। तो देखिए जब बात पे आते हैं वापस कि माइल्ड स्टील के केस में जो उसका स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ हम बना रहे थे वहां पे एक किंक ऑब्जर्व होता है हमको, तो उसके करस्पॉन्डिंग और एक यील्ड प्लेट्यू देखने को मिलता है, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस लेवल होती है उसी को हम यील्ड स्ट्रेस कह देते हैं। बट जैसे हम Hysd स्टील पे आते हैं तो यहां पर हमको जो यील्ड वाला पॉइंट है वो क्लियरली डिफाइंड नहीं होता है। समझना बात को मेरा, that is not clearly defined in graph. तो हम कैसे बताएंगे कि इस स्टील का यील्ड स्ट्रेस क्या है? अब Hysd में दो वेरिएंट आती है, एक वेरिएंट क्या, एक बेसिकली हम देखते हैं Fe 415 को देखते हैं, ठीक है। और एक वेरिएंट हम देखते हैं Fe 500, ये आरसीसी में आप खूब यूज कर रहे होंगे, है ना, ये दो ग्रेड ऑफ स्टील को बहुत जबरदस्त टाइप से हम यूज कर रहे होंगे। तो Fe 415 जो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो Fe मतलब आयरन को स्टील को रिप्रेजेंट करता है और 415 मतलब उस स्टील का यील्ड स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है टेंशन टेस्टिंग में, in what, in tension test, है ना। फिर Fe 500, Fe मतलब आयरन और 500 का कह-, कहने का मतलब है उस स्टील का यील्ड स्ट्रेंथ को वो रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस तरह से हम रिप्रेजेंटेशन करते हैं ग्रेड ऑफ स्टील का। जैसे माइल्ड स्टील का अगर मैं चर्चा करूं तो माइल्ड स्टील को हम कैसे रिप्रेजेंट करते थे, एज Fe 250। समझ में आ रहा है? ये जो यील्ड स्ट्रेस है माइल्ड स्टील का, that is your 250 newton per mm square, 250 newton per mm square कह लो या 250 एमपीए कह लो, मेगा पास्कल, एक ही बात है, मैंने प्रूफ कर दिया था आपको, 250 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर इसका ये यील्ड स्ट्रेंथ होता है माइल्ड स्टील का, या फिर इसी को हम 250 एमपीए कह सकते हैं। इससे रिलेटेड मैं अभी डेटा दूंगा आपको, इसका अल्टीमेट स्ट्रेस का वैल्यू भी बताऊंगा, है ना, सब चीज बताऊंगा, टेंशन घबराने वाली बात नहीं है। कंसेप्ट सुनिए, तो जब यील्ड पॉइंट क्लियरली आइडेंटिफाइड नहीं है in case of Hysd steel, तो हम यील्ड पॉइंट को कैसे डिफाइन करेंगे यहाँ पे? तो इसको डिफाइन करने का एक कंसेप्ट हम यूज करते हैं 0.2% ऑफसेट मेथड। वो क्या है उसके ऊपर आएंगे, देखिए, लेकिन उससे पहले एक पॉइंट सुनो। जितने भी स्टील हैं तुम्हारे, चाहे वो आप Fe 415 का बात कर लो, Fe 500 grade of steel का बात कर लो, या Fe 250 grade of steel का बात कर लो, विद इन लीनियर लिमिट, जो प्रोपोर्शनल लिमिट है, लीनियर लिमिट कहते हैं उसको या प्रोपोर्शनल लिमिट कहते हैं, अलग अलग टर्म है, सुनते चलना, ध्यान दिमाग में लेते चलना। जो ये पॉइंट ए है इसको हम लीनियर लिमिट भी कहेंगे या प्रोपोर्शनल लिमिट भी कहेंगे, और विद इन प्रोपोर्शनल लिमिट ही आगे जो हम पढ़ रहे होंगे हुक्स लॉ, वो वैलिड होता है, समझ गए, वो ध्यान रखना। लीनियर लिमिट से इलास्टिक लिमिट के बीच में जो कर्व है वो लीनियर हो सकता है या नॉन लीनियर भी हो सकता है, ठीक है। कोई जरूरी नहीं है कि ए से बी के बीच वो हमेशा लीनियर ही हो, वो लीनियर या नॉन, नॉन लीनियर कुछ भी हो सकती है। उस बेसिस पे भी different different stress strain curve बनती है अलग अलग मटेरियल की, वो भी बताएंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। अब जैसे यहाँ पे पॉइंट सी को मैंने यील्ड पॉइंट बोला है, that is not clearly defined, तो 0.2% ऑफसेट मेथड को हम यूज करेंगे to define that particular point. लेकिन उससे पहले ये सुनो जो हम बात कर रहे थे कि ये जैसे ये ओरिजिन है ओ, तो ओ से ए लीनियर बिहेवियर है, तो जितने भी स्टील है, जितने भी स्टील है, चाहे Fe 415 का बात कर लो, 500 का बात कर लो, 250 का बात कर लो, सभी में एक ये, ये वाला सेक्शन रहेगा, मतलब जिसमें स्टील लीनियर बिहेवियर शो कर रहा होगा। तो उस केस में जो ये इनिशियल स्लोप आपको मिल रहा है।
Slope of this stress strain curve in that linear limit, इसको हम यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कहते हैं, ई एस। और ये ई एस सभी स्टील के लिए सेम रहता है। सभी स्टील का ये स्लोप जो है इनिशियल स्टार्टिंग वाला सेम रहता है। Hysd के केस में भी यही, माइल्ड स्टील के केस में भी यही, और Fe 500 के केस में भी वही, Fe 415 के केस में भी वही। समझ रहे हो बात को मैं क्या बोल रहा हूँ? ये इनिशियल स्लोप सेम रहता है अप टू ए, जो स्ट्रेट लाइन है उसका जो स्लोप रहता है सभी स्टील के लिए वो कांस्टेंट है, उसी को हम बोलते हैं यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। और उसकी वैल्यू कितना है, two into ten to the power five newton per M M square. That is assumed to be constant. थोड़ा कुछ ना कुछ वेरिएशन होता है बट उसको एज्यूम्ड कर लिया गया है कि that is same for all grade of steel, है ना। The initial slope of stress strain curve is constant for all grade of steel and it is called Young's modulus of elasticity of steel. Clear है? ES और सभी ग्रेड ऑफ स्टील के लिए ES का वैल्यू होगा कांस्टेंट। लिखवाऊंगा इन सब पॉइंट को, सुनते रहो, लॉजिक कंसेप्ट अंडरस्टैंड करो। अब देखो एक और एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं इंपॉर्टेंट, सुनना बात। जो ये यील्ड पॉइंट होती है इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, what do you clearly understand by this? Yielding हो रहा है, यील्ड हो गया, स्टार्टेड। यील्ड जब स्टार्ट होगा, यील्डिंग जब होगा, है ना, इसका मतलब क्या है, मटेरियल के ऊपर फिजिकली जब देखोगे सरफेस क्रैक अपीयर हो रहे होंगे। तो that stress level in material corresponding to which first, just first surface crack appear is called as yield limit of that material. मतलब वहां से अब मटेरियल में डिफॉर्मेशंस तो होंगे, क्रैक वगैरह भी देखने को मिल रहा उसके बाद, मतलब उसमें यील्डिंग अब स्टार्ट हो जाएगी। समझ रहे हो बात को? वो चीज फर्स्ट सरफेस क्रैक अपीयर होगा, फिजिकली हम ऐसे आइडेंटिफाई करते हैं, कोई पूछे तो ये बोलना है, है ना। तो वो चीज तो फिजिकली हम आइडेंटिफाई करते हैं, लेकिन जब हम टेस्टिंग किए, है ना, Hysd स्टील का, तो उसमें हमें क्लियर जो ग्राफ है उस ग्राफ में क्लियर आइडेंटिफिकेशन नहीं मिला। जैसे हमको माइल्ड स्टील के केस में ये किंक एक छोटा सा देखने को मिला इस तरह से, फिर यील्ड प्लेट्यू, तो हम वहां से आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं, अच्छा इसके करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस है वो यील्ड स्ट्रेस है। बट वो चीज आपका Hysd के स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में नहीं है। तो हम वो यील्ड पॉइंट को डिफाइन कैसे करेंगे? 0.2 ऑफसेट मेथड, 0.2% ऑफसेट मेथड। मतलब देखो ये जो इनिशियल लाइन था ओ ए लाइन, इसका स्लोप तो है कांस्टेंट, इसका स्लोप कांस्टेंट है, है ना। तो हम क्या करेंगे, 0.2% स्ट्रेन, यहां पे स्ट्रेन है अप्स लाइन एंड इस एक्सिस पे सिग्मा है स्ट्रेस, तो 0.2% स्ट्रेन।
स्ट्रेन एक्सिस पे ऑफसेट लेंगे, स्ट्रेन एक्सिस पे ऑफसेट लेंगे। 0.2% कहने का मतलब 0.2 डिवाइडेड बाई 100, मतलब 0.002 जो स्ट्रेन का वैल्यू होगा, है ना। तो मान लो वो 0.002 जो स्ट्रेन का वैल्यू है वो आया कुछ यहां पर, this is your 0.2% strain, वो वैल्यू आया यहां पे। तो ये एक ऑफसेट ले लिया हमने। अब ये पॉइंट से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, straight line, straight line at a constant slope. And what is that constant slope? Slope equal to slope of initial stress strain profile. ये जो स्लोप है इस स्टील का ओ से ए के बीच में जो लीनियर लाइन था उसका जो स्लोप है, मतलब ये जो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है यही है स्लोप। तो इसी स्लोप पे ये जो 0.2% का स्ट्रेन, स्ट्रेन एक्सिस पे हमने ऑफसेट लिया, इसी स्लोप पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, है ना, विद सेम स्लोप। तो ये लाइन जो है आप देखिएगा, ये जो लाइन, ये जो आप लाइन ड्रॉ कर रहे हो, है ना, ये लाइन जो है पॉइंट सी को जाके, मतलब देखो अभी तो हमने पॉइंट सी वहां पहले से दिखा दिया है, लेकिन मान लो पहले से नहीं दिखाए रहते पॉइंट सी, तो आप क्या किए 0.2% स्ट्रेन एक्सिस पे ऑफसेट लिया, फिर वहां से slope equal to initial slope of stress strain curve पर आपने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया, लीनियर लाइन ड्रॉ किया, तो वो जो लाइन है वो कहीं ना कहीं जाके स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व को कट करेगा। तो जहां वो कट कर रहा है वही पॉइंट है सी पॉइंट। उसी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस आपको दिखेगा अब उसी को हम कह देंगे उस हाई स्ट्रेंथ स्टील का यील्ड स्ट्रेस, सिग्मा वाई। यही कॉन्सेप्ट यूज किया जाता है हाई मतलब ऐसे मटेरियल का जिसका स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में आपको यील्ड पॉइंट क्लियरली नहीं दिख रहा हो, है ना, तो उस केस में हम 0.2% स्ट्रेन एक्सिस पे 0.2% स्ट्रेन, स्ट्रेन के बराबर का स्ट्रेन एक्सिस पे ऑफसेट लेते हैं। वहां से जो इनिशियल स्लोप होता है स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ का, उसी स्लोप पर एक लीनियर लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि आगे चल के स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व को कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कट कर रहा होता है। वही पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस है उसी को हम यील्ड स्ट्रेस कह देते हैं, और किसी किसी केस में हम उसे प्रूफ स्ट्रेस भी कहते हैं। समझ गए बात को? तो ये not only for Hysd, this concept is used for all such material, ऐसे सभी मटेरियल के लिए जिनका स्ट्रेस स्ट्रेन प्रोफाइल में आपको जो यील्ड पॉइंट है क्लियरली आइडेंटिफिकेशन, क्लियरली आइडेंटिफाइड नहीं हो रहा है। ऐसे सभी केसेस में हम इस कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे, जैसे कॉपर का, एल्यूमिनियम का, सभी में।
प्रूफ स्ट्रेस का कॉन्सेप्ट को यूज किया जाता है, है ना। और वो क्या है, 0.2% के स्ट्रेन के बराबर का स्ट्रेन पर स्ट्रेन एक्सिस पे एक ऑफसेट कट करेंगे, वहाँ से एक लीनियर लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है। और वो लीनियर लाइन का जो स्लोप होगा, that slope is equal to slope of initial stress strain curve, है ना। और वो लीनियर लाइन जहाँ जाके स्ट्रेस स्ट्रेन एक्सिस को कट कर, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व को कट कर रहा है, उस पॉइंट को हम यील्ड पॉइंट कह रहे हैं, और उस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस मिल रही है उसी को हम यील्ड स्ट्रेस कह रहे हैं। सिंपल है चीजें, ये चीजें समझ में आई, है ना। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट चलती है आपका stress strain curve of Hysd में। तो ये तो मैंने जस्ट एक जनरलाइज्ड कर्व बताया। अगर आप बात करोगे F E four one five का, ओके, या 500 का, तो वो कैसे दिख रहे होंगे, देखिए लिखवाऊँगा अभी, है ना, घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ तक तो लिख ही सकते हो। ये चीज आपको समझ में आ गई है अभी, इससे पहले वाले पेज में आऊँगा, वापस आऊँगा, लेकिन अभी देखो एक ग्राफ और बना रहा हूँ। ये स्ट्रेन बड़ा बेसिक से पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे यार, ये स्ट्रेस, क्योंकि यही सब चीजें बेसिक चीजें होती हैं, है ना, कंफ्यूजन होता है बहुत सारा। देखो लॉजिक लगाओ, मैंने बोल रखा है सभी स्ट्रेस स्ट्रेन के स्टील के केस में जो इनिशियल स्लोप होता है वो सबके केस में सेम ही रहता है। तो ये वाला लाइन तो इनिशियल वाला लाइन सबके केस में सेम रहेगा, अब तो प्रोपोर्शनलिटी लिमिट सेम ही चलेगी वो। तो ये मान लो प्रोपोर्शनलिटी लिमिट पहुँच गई, उसके ऊपर जाओगे इलास्टिक लिमिट वाला एक पॉइंट पहुंचेगा, ठीक है, इसके ऊपर गए इलास्टिक लिमिट वाली पॉइंट पहुँची। मान लो हम F E four one five के लिए बना रहे हैं, तो 415 का यील्ड स्ट्रेस कितना है, 415 ओनली, 415। तो इसके ऊपर गए थोड़ा सा यील्ड पॉइंट, यील्ड स्ट्रेस पहुँचा, फिर अल्टीमेट और फ्रैक्चर। तो ये मान लो F E four one five के लिए है, है ना। और तो एफ ई 500 के लिए क्या होगा, एफ ई 500 में यील्ड और थोड़ा ऊपर है, तो यहीं से हम चालू करेंगे, कहाँ से, वो प्रोपोर्शनल लिमिट वाले पॉइंट से, यहीं से थोड़ा सा कर्व में वेरिएशन देखने को मिल जाएगा। इसमें इलास्टिक लिमिट और ऊपर गया थोड़ा सा एफ ई 500 के केस में, है ना, ये इलास्टिक लिमिट गई, फिर ये यील्ड लिमिट गई, फिर आपका अल्टीमेट और फ्रैक्चर, ऐसा। ये मान लो एफ ई 415 का है तो ये एफ ई 500 का हो गया, बस, है ना। अब इसमें दिखाना है यील्ड वगैरह तो यहाँ पे दिखा दो। इस केस में मान लो यील्ड पॉइंट यहाँ पर है ये, और इस केस में लेट्स सपोज यील्ड पॉइंट यहाँ पर है।
F Y F Y, और इस केस में ये अल्टीमेट पॉइंट है यू, इस केस में ये अल्टीमेट पॉइंट है यू, इधर ये फ्रैक्चर आ रही है एफ, इधर ये फ्रैक्चर पॉइंट है एफ, ऐसा। ये जो Hysd स्टील है, these are brittle in nature, और यहाँ पे, यहाँ पे दोनों का लीनियर लिमिट है, वो दोनों के लिए सेम है, प्रोपोर्शनल लिमिट। प्रोपोर्शनल लिमिट के बाद थोड़ा सा कुछ वेरिएशन देखने को आपको मिल रहा है, चेंज हो रहा है, ठीक है। तो ये ब्रिटल मटेरियल है, these are brittle material, brittle material. इसमें कार्बन की कंटेंट ज्यादा होती है, अधिक होती है, ठीक है। ये ब्रिटल मटेरियल होती है और इसमें कार्बन की कंटेंट अधिक देखने को हमें मिलता है। समझ गए बात को? तो ये Hysd का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व इस तरह से बनते हुए चलता है। और तो ये डायग्राम आपको बनाना है, ठीक है। और इससे पहले जो डायग्राम बनाया था वो भी आप बना लेना। और एक बात सुनो, इससे पहले वाले क्लास में हमने इलास्टिक, इसका डक्टिलिटी का कॉन्सेप्ट भी बता दिया था आपको कि ये क्यों उतना डक्टाइल नहीं होते, क्यों ब्रिटल होते हैं Hysd। देखिए वो माइक्रो स्ट्रक्चर पे तो मैंने बताया ही था, है ना, वो carbon carbon bond, carbon iron bond, वो सब चीज समझाया हुआ हूँ। लेकिन इन जनरल अगर मैं देखूं तो जैसे यहाँ पे जो पॉइंट बी है, इस पॉइंट को मैंने क्या बोला है, इस पॉइंट को मैंने बोला है इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट है इस स्टील का, मान लो Hysd का। और ये जो पॉइंट एफ है, ठीक है, ये फ्रैक्चर वाला पॉइंट, तो इनके बीच का ये जो, ये जो पोर्शन है, ये रेंज, ये क्या शो कर रहा है, ये डिफॉर्मेशन शो कर रहा है। This is showing your deformation, है ना। तो ये डिफॉर्मेशन की वैल्यू बहुत कम होती है, डिफॉर्मेशन इज वेरी लेस। यहाँ पे कर्व जस्ट आपको बनाने के लिए, समझाने के लिए, है ना, इस तरह से बना हुआ है, लेकिन एक्चुअली में अगर आप वैल्यू उसकी देखोगे तो वो डिफॉर्मेशन बहुत कम होती है, वेरी लेस। मतलब इसका ये हुआ कि Hysd स्टील के केस में जैसे आपका यील्ड पहुंचा, अल्टीमेट भी तुरंत ही पहुंच जाता है, क्योंकि यील्ड पॉइंट और अल्टीमेट पॉइंट के बीच में जो स्ट्रेसेस है उसमें ज्यादा वैल्यू ज्यादा बड़ा नहीं होता है। जैसे यील्ड आपका यहाँ पे आपको दिख रहा है 415, मान लो F, F E four one five grade of steel में, तो उसी का अल्टीमेट जो होगा वो लगभग 485 या 490 के आसपास का रहता है। तो 415 और 485 में ज्यादा वेरिएशन नहीं है, लेकिन आप इसमें देखोगे माइल्ड स्टील के केस में तो यील्ड आपको 250 दिख रहा है, लेकिन इसका अल्टीमेट समथिंग 400 या 410 रहता है, तो यहाँ पे ज्यादा गैप है। तो कहने का ये मतलब है कि Hysd स्टील के केस में आपको इलास्टिक लिमिट और फ्रैक्चर के बीच में जो आपको डिफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है वो काफी कम देखने को मिल रहा है। मतलब जैसे यील्डिंग उसमें स्टार्ट हो गई तो थोड़ा ही सा, थो, बस थोड़ा सा ही डिफॉर्म करेगा, टूट जाएगा।
लेकिन माइल्ड स्टील के केस में ऐसा नहीं है, जैसे यील्डिंग शुरू हुई तो कांस्टेंट स्ट्रेस पे पहले यील्डिंग होती है, फिर स्ट्रेन हार्डनिंग वाला चीजें आपने देखा है, फिर स्ट्रेन सॉफ्टनिंग, फिर तब जाके कप एंड कोन फेलियर वो उसमें होता है, है ना। नेकिंग जब ये अल्टीमेट पॉइंट के बाद जब नेकिंग शुरू हो जाती है, यहाँ से नेकिंग मतलब वो क्रॉस सेक्शन पतला होना चालू हो जाता है, फिर कप एंड कोन फेलियर वो भी बताएंगे अभी, एक नोट लिखवाएंगे। फिर कप एंड कोन फेलियर होती है ये फ्रैक्चर पॉइंट पे, है ना। तो वो डक्टाइल मटेरियल है, डिफॉर्मेशन उसमें ज्यादा देखने को मिला, इलास्टिक, ये इलास्टिक पॉइंट और ये फ्रैक्चर पॉइंट के बीच में, बट Hysd के केस में नहीं मिलता है, इसलिए ये ब्रिटल मटेरियल होती है। समझ में आ रही है बात? और कार्बन परसेंटेज बढ़ाएंगे स्टील के अंदर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो क्या होगा, स्ट्रेंथ उसकी बढ़ती है लेकिन डक्टिलिटी कम होती है, ब्रिटलनेस बढ़ती है। ये पॉइंट को बहुत बार एग्जाम में पूछी गया, मतलब पूछा गया है, तो इस पॉइंट को आपको भूलना नहीं है, ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये डायग्राम आप बनाओ, ओके। ये A B C U F, ये पॉइंट्स का नाम मैं लिखवाऊंगा, टेंशन लेने का नहीं है। आप ये डायग्राम को बनाइए, इन पॉइंट्स का नाम लिखवा दूंगा, फिर जो भी थ्योरी है अभी हम इससे रिलेटेड इसका लिखवा देंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा एक कॉन्सेप्ट और, एक कॉन्सेप्ट और देखो, बेसिकली होता क्या है, एक चीज मैंने आपको बताया था, यहीं पे समझाता हूँ, यहाँ पे समझाता हूँ, देखना बगल में। एक चीज मैंने बताया था, जैसे सुनना, ये कॉन्सेप्ट अगर लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं लिखना चाहो तो नहीं भी लिख सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, बस समझने वाली चीज है, लिखवाने का मैं लिखवा दूंगा बाद में। अभी सुनो, माइल्ड स्टील के केस में हमने क्या किया था, ऐसा स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व जो देखा इस तरह से, फिर ये किंक, फिर यील्ड प्लेट्यू, फिर ऐसा ही हूं। तो यहां पर मैंने आपको बताया था माइल्ड स्टील के केस में जो ये वाला पॉइंट है, मान लो प्रोपोर्शनल लिमिट, नहीं ये प्रोपोर्शनल लिमिट, फिर ये प्लास इलास्टिक लिमिट, फिर यहाँ पे कहीं पे यील्ड पॉइंट आप देखे थे, ये मान लो ए, ये बी, ये सी। तो मैंने बोला था ये तीनों पॉइंट एक ही है, अप्रोक्सीमेटली इक्वल, मतलब ये तीनों पॉइंट के बीच में डिफॉर्मेशन की वैल्यू बहुत कम है, मतलब वो लगभग एक ही पॉइंट है, ये एज्यूम हम करके चलते हैं। कहां पर, अपना थ्योरी में जो वर्किंग स्ट्रेस मेथड है उसका थ्योरी यही है कि ये तीनों पॉइंट एक ही है। समझ में आ रही है बात? तो ये डब्ल्यू एस एम थ्योरी के अंदर आपका बेसिक एजम्पशन है कि ये तीनों पॉइंट बहुत मतलब एक ही है, अगल बगल है, है ना। तो इनको अलग अलग पॉइंट नहीं कंसिडर करते, हम एक ही कंसिडर करते हैं। प्लस यहाँ पे आपको यील्ड पॉइंट क्लियरली विजिबल है ग्राफ में, लेकिन Hysd के केस में ऐसा विजिबल नहीं है। अब सुनो दूसरी बात, मान लो देखो ये कोई एक मटेरियल है, समझना बात को, कोई एक मटेरियल है, उस पर आपने लोड लगाया, उस मटेरियल का इलास्टिक पॉइंट आपको मालूम है बाबू, आपने लोड लगाया तो लोडिंग लगाया और उस लेट सपोज उसका ये इलास्टिक पॉइंट, उस मटेरियल का ये इलास्टिक पॉइंट है ना, यहाँ यहाँ तक ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है, दिस इज इलास्टिक पॉइंट। आप मटेरियल के ऊपर लोड लगा रहे हो, करस्पॉन्ड ऐसा लोड लगा रहे हो कि उसमें जो स्ट्रेस डेवलपमेंट हो रहे हैं वो उसके इलास्टिक लिमिट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेसेस है वही डेवलप हो रहे हैं, प्लस डिफॉर्मेशन भी उसी के अनुसार हो रहे होंगे। डिफॉर्मेशन भी कितना हो रहा होगा, यही इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो डिफॉर्मेशन हो सकता है यहाँ से यहाँ तक डिफॉर्म कर रहा होगा और उसमें स्ट्रेस मटेरियल में इस लेवल पे स्ट्रेस आ रही होगी, ठीक है। अगर ये इलास्टिक पॉइंट है तो इसको हम पॉइंट बी कह देते हैं, इलास्टिक पॉइंट को पॉइंट बी कह रहे हैं, अगर वो इलास्टिक पॉइंट है तो। फिर आपने लोड को रिमूव कर दिया, लोड को रिमूव कर दोगे तो डिफॉर्मेशन वगैरह सब वैनिश हो जा रहा है, मटेरियल का जो ओरिजिनल शेप एंड साइज था वो अटेन कर ले रहा है, मतलब जो उसकी अनलोडिंग पाथ वो फॉलो कर रहा है। देखो जब आप स्ट्रेसिंग कर रहे हो तो स्ट्रेसिंग का ये पाथ फॉलो कर रहा है, इस तरह से स्ट्रेस हो रही है, इस तरह से डिफॉर्मेशन होते चल, चल रही है और इस तरह से उसमें स्ट्रेसेस डेवलप होते चल रहे हैं। लेकिन विद इन इलास्टिक लिमिट जब तुमने लोड को रिमूव कर दिया तो अनलोडिंग भी सेम पाथ फॉलो करेगा, मतलब जो अनलोडिंग होगी वो भी इसी पाथ में अनलोडिंग होगी, है ना। जो भी उसमें डिफॉर्मेशंस वगैरह आए थे वो डिफॉर्मेशंस वगैरह वैनिश हो जाएँगे, तो इसका मतलब और जीरो डिफॉर्मेशन फिर हो जाएगा, तो अनलोडिंग भी सेम पाथ फॉलो करेगा, तभी वो डिफॉर्मेशन जीरो आ पाएगा और स्ट्रेस का वैल्यू जीरो आ पाएगा। क्यों? वो अनस्ट्रेस्ड कंडीशन में आ गया ना, फिर जब तुमने अनलोड कर दिया अनस्ट्रेस्ड कंडीशन में आ गया, समझ रहे हो। लेकिन मान लो आपने स्ट्रेसिंग कर दिया बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट, ठीक है, लेट सपोज जैसे Hysd का केस अगर हम ले लें ग्राफ का, तो ये इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट है और इस तरह से कुछ आपका ग्राफ चलता है। व्हाट यू हैव डन, आपने जो मटेरियल है उसके ऊपर जो स्ट्रेस लगाया है वो करस्पॉन्डिंग, मतलब ऐसा लगाया कि वो पॉइंट बी से ज्यादा है, मतलब इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड है, ये इतना स्ट्रेस आपने लगा दिया, ये बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट आपने उसमें स्ट्रेसिंग किया है, कर दिया। अब तुम उसको अनलोड करोगे, लोड रिमूव कर देंगे, जिस लोड के करस्पॉन्डिंग उस, उस उतना स्ट्रेस डेवलप हो रहा था जो कि इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड चला गया, अब आप लोड को रिमूव कर दे रहे हो। तो ऐसे केसेस में क्या मटेरियल अपना ओरिजिनल शेप एंड साइज पर आएगा या कुछ डिफॉर्मेशंस उसमें परमानेंट हो जाएगी? तो मटेरियल अपना ओरिजिनल शेप एंड साइज में नहीं आएगा। क्यों? जो अनलोडिंग पाथ है वो अनलोडिंग पाथ अब वो सेम नहीं रह जाएगी, अब वो क्या होगी, अनलोडिंग पाथ ऐसा कुछ दिख रहा होगा, ये एक इस तरह से अनलोडिंग पाथ होगी उसके, ये पाथ को फॉलो करके वो अनलोड करेगा। ओके, क्या है, फोन आ गया था, बच्चों का एग्जाम होता है तो वो खुश होते हैं, ठीक है। तो अभी <clears throat> रिसेंटली तेलंगाना एई का एग्जामिनेशन, ए डबल ई का एग्जामिनेशन था, तो अपने कुछ लड़के गए हुए थे, तो एग्जाम देके आए, फोन करके बता रहे हैं, वेल, अच्छा गया उनका, हो जाएगा ए डबल ई में। तो देखो बात क्या है, क्या बोल रहा हूँ, इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड आपने लोडिंग लगा दिया था मटेरियल के ऊपर, है ना। तो अब इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड क्या होगा, कुछ ना कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन उसमें इंड्यूस हो जाएगी, आ जाएगी, जो कि रिगेन नहीं होगा। इसलिए loading curve initial stress strain curve को फॉलो ना करते हुए कोई दूसरा ही पाथ को फॉलो करेगा, जो कि मैंने ये ब्लू लाइन से बनाया, सॉरी अनलोडिंग कर्व, ठीक है, ये इस तरह का ये पाथ फॉलो करेगा। अब ये अनलोडिंग कर्व का जो स्लोप है, ठीक है, इसका जो स्लोप है, slope is same as initial stress strain curve slope, initial stress strain curve slope, और वो क्या है, यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के बराबर। उसी स्लोप पे ये अनलोड होगा, हम ऐसा थ्योरी बनाते हैं, समझ में आ रहा है। तो कुछ ना कुछ आपको परमानेंट डिफॉर्मेशन देखने को मिला। तो ये जो मैग्नीट्यूड, ये जो, ये जो चीज है ना, ये यहां से यहां तक का जो ये डिफॉर्मेशन आपको देखने को मिल रहा है, है ना, क्यों, देखो बेसिकली आपने लोडिंग जो किया था वो इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग किया है, तो इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो टोटल स्ट्रेन है, देखो यहां तक स्ट्रेन आई थी, है ना, जब आपने लोडिंग किया तो स्ट्रेन यहां तक स्ट्रेनिंग हुआ था, strained up to here, up to here. लेकिन जब आपने लोड को रिमूव कर दिया, अब ये बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट की बात चल रही है, ये पॉइंट बी जो है आपका, ये इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट लिख देता हूं बाबू, कंफ्यूजन ना हो, ये इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट, ठीक है। तो बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट आपने लोडिंग अप्लाई कर दिया था, तो स्ट्रेनिंग यहां तक हुआ। अब जब तुम लोड को रिमूव करोगे तो वो ओरिजिनल स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का पाथ को फॉलो ना करते हुए वो अपना अनलोडिंग पाथ को फॉलो करेगा। तो ये जो ब्लू वाली कर्व बन रही है, this is your unloading curve, unloading curve.
समझ में आ रहा है बात? ठीक है, तो ये जो स्ट्रेन आपको यहाँ से यहाँ तक देखने को मिल रहा है, है ना, इस एरिया में, मतलब अगर इसको मैं थोड़ा सा अगर सेट कर दूं ये वाला एरिया, ठीक है, और ये इस स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का ये एरिया, इसका क्या मतलब है, ये स्ट्रेन एनर्जी वगैरह का कॉन्सेप्ट है, ये आगे देखेंगे। अभी बस परमानेंट सेट का क्या मतलब होता है वो समझो। यहां तक का जो स्ट्रेन है, ठीक है, वो तो आपका रिगेन नहीं हो रहा है, वो तो परमानेंटली मटेरियल उतना डिफॉर्म हो ही गया। तो ये जो स्ट्रेन की वैल्यू है इसको हम कहते हैं परमानेंट सेट। एग्जाम में, गेट वगैरह में या फिर और अच्छे अच्छे एग्जाम में ये परमानेंट सेट निकालने के लिए आता है, है ना। स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व दे देगा मटेरियल का, लोडिंग कंडीशंस दे देगा, फिर बोलेगा अनलोड भी किए हैं तो कितना इलास्टिक स्ट्रेन है और कितना परमानेंट स्ट्रेन है ये निकाल के बताओ अलग अलग, या कभी उसका रेशियो पूछ लेता है। गेट में तो आते ही आते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, या फिर मेंस वगैरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं इस तरह के, समझ रहे हो? तो कॉन्सेप्ट को समझो। तो इसी को हम बोलते हैं परमानेंट सेट, है ना। मतलब ये स्ट्रेन परमानेंटली इंड्यूस हो गई, ये रिमूव, आप लोडिंग रिमूव करने के बाद भी वो स्ट्रेन रिमूव नहीं हुआ, परमानेंट सेट, ठीक है, यहां से यहां तक। रिगेन कितना हुआ? रिगेन हुआ इतना, ये रिगेन हो गया, ठीक है, यहां से यहां तक। This is your elastic strain, आप इसको ऐसे कह सकते हो, एक मिनट यार, इसको आप कह सकते हो इलास्टिक स्ट्रेन, क्योंकि ये लोडिंग रिमूव करने, करने के बाद इतना का स्ट्रेन रिमूव भी हो जा रहा, वैनिश हो जा रहा है, है ना। वो डिफॉर्मेशंस जो हुए थे उतने स्ट्रेन के करस्पॉन्डिंग उतना वो रिगेन कर रहा है, लेकिन कुछ अमाउंट रिगेन नहीं कर रहा है। तो permanent set plus elastic strain दोनों मिला के टोटल स्ट्रेनिंग होती है फिर, ठीक है। अगर आप बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट स्ट्रेनिंग कर देते हो तो, तो ये कॉन्सेप्ट चलती है। तो ये निकालने के लिए एग्जाम में पूछता है लोडिंग कर्व, अनलोडिंग कर्व, ऐसा। तो विद इन इलास्टिक लिमिट अगर आप लोड करके अनलोड कर रहे हो तो unloading curve is same as your, uh, stress strain curve, ठीक है, मतलब क्योंकि वो डिफॉर्मेशन वैनिश हो जाती है। बट बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट अगर आपने लोडिंग कर दिया तो unloading curve not follow the initial stress strain curve, but ये स्ट्रेन एक्सिस पे कुछ एक पर्टिकुलर वैल्यू पे कट करेगा, जो भी उसका परमानेंट डिफॉर्मेशन हुआ होगा उस पर्टिकुलर वैल्यू पे वो कर्व कट करेगा, but at slope equal to initial slope of stress strain curve. ये सब चीजें आपको याद रखना है, ठीक है। तो अब देखो ये कॉन्सेप्ट यूज होता है Hysd स्टील के केस में बेसिकली। समझो यहाँ पे एक साइकिल है, दिस इज वन साइकिल। समझो कि ऐसा मल्टीपल लोडिंग अनलोडिंग का साइकिल चल रहा है।
मल्टीपल साइकिल, मतलब एक बार लोड किया, अब मतलब इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड, फिर अनलोड किए तो कुछ ना कुछ परमानेंट स्ट्रेन आ गई, फिर उसके बियॉन्ड अब ये, ये, ये लोडिंग अनलोडिंग का फेज खत्म, फिर से लोडिंग का फेज करोगे, फिर इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड किए, फिर अनलोड किए, फिर कुछ परमानेंट स्ट्रेन आ गया, फिर लोडिंग किए, फिर अनलोड किए, फिर कुछ परमानेंट स्ट्रेन आ गया। तो ये सब स्ट्रेन धीरे धीरे, वो तो रिगेन नहीं हो रहा है ना, वो तो अकुमुलेट होते हुए चल रही है। तो इस कारण से कहीं ना कहीं मटेरियल की जो यील्ड स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाती है। समझ में आ रहा है? Hysd स्टील में जो स्ट्रेन बढ़ने का कॉन्सेप्ट है वो यही है। हम लोडिंग अनलोडिंग करते हैं बेसिकली, तो जिस कारण से मटेरियल स्ट्रेस्ड हो जाता है, है ना, तो उसका यील्ड स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। This is the concept use in Hysd steel, समझे? तो आप इसको बना लेना, ये वाला डायग्राम बना लेना, कौन सा, ये वाला। अब माइल्ड स्टील के केस में ये जो डायग्राम अगर बनाओगे, इसमें ए बी सी पॉइंट जो मैंने बोला है, है ना, इसमें हमको क्या लिखना है बेसिकली, ये लिखना है this points are, this points are same points, same points only. ये डब्ल्यू एस एम थ्योरी का एजम्पशन है वर्किंग स्ट्रेस मेथड का, ओके, कि माइल्ड स्टील में ये जो आपको डिफरेंट पॉइंट्स देखने को मिल रहा है वो डिफरेंट पॉइंट के बीच में डिफॉर्मेशंस बहुत ज्यादा नहीं है, इसलिए वो पॉइंट्स नियरली सेम है, है ना, वो करीब करीब है, बहुत ही करीब करीब, तो वो तीनों पॉइंट एक ही है, जस्ट पढ़ने के लिए, समझाने के लिए उनको अलग अलग दिखाया जाता है, लेकिन वो होते नहीं है एक्चुअली में। वो तीनों limit, proportional limit, elastic limit, yield limit, है ना, वो तीनों पॉइंट करीब करीब रहते हैं एक दूसरे के। समझ गए बात को, है ना। तो ये एफ ई टू फिफ्टी का ये केस है, ये Hysd का केस है कह सकते हो, या फिर ये, ये केस, ये जो कॉन्सेप्ट है आप Hysd का, वो तो मैं बताया आपको अंदर की बात कि किस तरह से उसका यील्ड स्ट्रेंथ क्यों बढ़ जाता है, है ना। लेकिन ये कॉन्सेप्ट आप लोडिंग एंड अनलोडिंग कर्व और परमानेंट सेट का कॉन्सेप्ट है ये, आप उसको ऐसे अलग से डायग्राम बगल में बना सकते हो। तो अभी तक जो डायग्राम मैंने आपको दिया है वो कितने डायग्राम दिए हैं, एक मिनट, ये वाला एक पेज का डायग्राम, दूसरा डायग्राम, ये तीसरा पेज का डायग्राम। तो ये सारा डायग्राम बनाओ कॉपी पे। अब मैं लिखवाता हूँ थ्योरी। ये सब जो डिस्कशन हम लोगों ने किया इससे रिलेटेड अब लिखेंगे हम थ्योरी, ठीक है। फिर आगे लिखते चलेंगे। अभी यही सब चीज बेसिक बेसिक चीज पढ़ना है, प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल है ना, बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट को भी पढ़ना है, ओके। ये तीन डायग्राम। तो अब हम लिखेंगे थ्योरी, ठीक है। थ्योरी लिखने से पहले ये डायग्राम में थोड़ा सा चेंजेस मैं कर रहा हूँ। जैसे सी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग आपने सिग्मा वाई लिखा, सी पॉइंट को इलास्टिक लिमिट पॉइंट कहते हैं। यू पॉइंट के करस्पॉन्डिंग आप लिखिए ना सिग्मा यू, अल्टीमेट स्ट्रेस, ये चीज को भी शो कर दो यार, ठीक है। इसको लिखो आप सिग्मा यू। ये पॉइंट एफ क्या है, फ्रैक्चर पॉइंट, फ्रैक्चर पॉइंट या ब्रेकिंग पॉइंट है ना, फ्रैक्चर पॉइंट, और इसी को हम ब्रेकिंग पॉइंट भी कहते हैं, ब्रेकिंग पॉइंट, ठीक है। आगे बात करते हैं। तो वो पॉइंट आपका फ्रैक्चर पॉइंट या फिर उसको ब्रेकिंग पॉइंट। नाउ इंपॉर्टेंट क्या है जानना, ये फ्रैक्चर पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन कितना होता है, ये वैल्यू आपको जानना है। जैसे माइल्ड स्टील के केस में हम लोगों ने देखा था, ये फ्रैक्चर पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन जो होता है वो लगभग 25% होता है, है ना, या फिर उसका अगर इन जनरल अगर रेंज कह लो 20% से ऊपर ही होता है, 20 से 30% के बीच में कहीं ना कहीं वो फ्रैक्चर पॉइंट लाई करती है। इन जनरल वैल्यू जो एक वैल्यू हम लोग याद करते हैं एग्जामिनेशन पर्पज से, वो याद करते हैं 25%। तो उसी तरह से Hysd स्टील के केस में भी फ्रैक्चर पॉइंट स्ट्रेन होती है, तो वो ऑब्वियसली 25% से बहुत कम होगी, क्योंकि यहाँ पे डिफॉर्मेशन जो ओवरऑल हो रही है वो काफी कम है, इसलिए तो वो ब्रिटल बिहेवियर शो कर रहा है, इसलिए तो वो डक्टाइल नहीं है। समझ में आ रहा है? तो ये फ्रैक्चर पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन कितना होता है। अब यहाँ पे दो कैटेगरी ऑफ स्टील मैंने आपको बताया है, जो बेसिकली बात कर रहे हैं हम, जिसके ऊपर मेरा कंसर्न है, F E four one five and F E five hundred. तो F E four one five और एफ ई फाइव हंड्रेड के बीच में भी कार्बन किसमें ज्यादा होगा, एफ ई फाइव हंड्रेड में ज्यादा होगा, इसलिए उसका स्ट्रेंथ ज्यादा मिल रहा है। तो एफ ई फाइव हंड्रेड में अगर कार्बन ज्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है उसका फ्रैक्चर स्ट्रेन और कम होगा as respect to F E four one five. तो वो फ्रैक्चर स्ट्रेन कितना है, है ना, दिस स्ट्रेन, यहाँ पे जो स्ट्रेन है इसको हम बोलते हैं fracture strain, fracture point strain. ये भी डायरेक्ट एग्जाम में एज ऑब्जेक्टिव पूछ लेते हैं, फ्रैक्चर पॉइंट स्ट्रेन। तो ये वैल्यूज कितने हैं ये हम देखेंगे, है ना। तो आप क्या करिए, ये डायग्राम इसको ऐसे कंप्लीट करिए। नेक्स्ट वाले पेज पे, यहाँ पे जगह नहीं है तो वहां पे मैं आपको ये फ्रैक्चर पॉइंट स्ट्रेन लिखवा देता हूँ, ठीक है। ये जो फ्रैक्चर पॉइंट स्ट्रेन होता है इसको हम बोलते हैं फ्रैक्चर स्ट्रेन, फ्रैक्चर तो वो होता है इतना इतना। देखिए फ्रैक्चर स्ट्रेन F E two fifty के लिए अप्रोक्सीमेट वैल्यू ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ जाएंगे डायरेक्टली, तो आंसर करने के लिए। एफ ई टू फिफ्टी के लिए पच्चीस परसेंट लगभग, एफ ई फोर वन फाइव के लिए फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट लगभग, और एफ ई फाइव हंड्रेड के लिए उससे भी कम होना चाहिए, जो कि होता है अप्रोक्सीमेटली ट्वेल्व परसेंट। ये जो हम four one five, five hundred, two fifty है, ये टेंशन टेस्ट में जो यील्ड स्ट्रेंथ वो शो करता है वो चीज वो है, ये बात क्लियर है आपको। एफ ई का मतलब क्या होता है, ये कोड है, स्टील को रिप्रेजेंट करता है, फेरस, फेरस, ठीक है, ये चीज होती है एफ ई का मतलब ferrous, okay, to represent steel. एक चीज और देखिए, दो तरह का स्ट्रेन मैं आपको बता रहा हूं, अब उसको भी यहाँ बगल में एक नोट बना के लिख लो, आगे लिखते चलो, जो जैसा जैसे बोल रहा हूं इन <coughs> अभी नोट बना के लिखते चलिए। ये सब डायग्राम बनाए होंगे और एक छोटा सा नोट बना के ये डायग्राम भी बना के उसको लिख लेना। बाकी ये सब तो कहीं पर भी ये डायग्राम में ही कहीं पर अगल बगल लिख, लिख लीजिएगा, क्योंकि आगे और थ्योरी लिखवानी, थ्योरी लिखवानी है, है ना। तो ये छोटा सा एक डायग्राम बनाओ, नोट बनाओ। दो तरह का स्ट्रेन के बारे में बता रहा हूं किसी भी मटेरियल के लिए, for any material, stress strain curve, any material मतलब स्टील की कैटेगरी में, ठीक है, स्टील हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, जो लोहा लकड़ है, इन सब चीजों में जो लोहा लकड़ जैसा दिखता है, इसका एक पॉइंट होता है इलास्टिक पॉइंट, हर एक मटेरियल का एक ना एक मिलेगा आपको। इलास्टिक पॉइंट से जस्ट आगे यील्ड या प्लास्टिक पॉइंट, देखो प्लास्टिक पॉइंट, यील्ड पॉइंट जो आपने माइल्ड स्टील का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देखिए, वहां पर जो इस तरह से आ रही थी, ये ऐसा कुछ ऐसा, फिर ये जो पॉइंट है इसी को तो प्लास्टिक पॉइंट हम कह रहे हैं, यही इसी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो आपको स्ट्रेस है उसी को तो हम सिग्मा वाई लिखवाए थे, यील्ड स्ट्रेस। तो ये प्लास्टिक पॉइंट हम इसको कहते हैं बेसिकली, है ना, जहां के बाद जो मतलब वो प्लास्टिक पॉइंट मतलब दैट फर्स्ट, मतलब that level, that level of stress corresponding to which first surface crack appear, उसको हमने यील्ड बोला था। तो वो चीज भी वही है, क्योंकि अब वो एक बार क्रैक अपीयर हो गया तो वो क्रैक, सोचो वो क्रैक एक बार अपीयर अगर हो गया वो क्या वापस जा सकती है? मतलब कोई चीज अगर टूट गया तो क्या वो फिर से जुड़ सकता है? जब तक गम नहीं लगाओगे, वो तो गम लगा के हम ओरिजिनल जोड़ते हैं ऐसे, लेकिन रियलिटी में वो हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। टूट गया मतलब टूट गया, तो वही है प्लास्टिक पॉइंट, वहां से प्लास्टिक डिफॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। मतलब जो भी स्ट्रेन्स है वो स्ट्रेन आपके रिगेन नहीं होंगे, वापस नहीं होंगे। तो इलास्टिक लिमिट के जस्ट बाद से ही आप सोचिए कि प्लास्टिक पॉइंट आने लगा है, ठीक है। और फिर ये कर्व कुछ इस तरह से जाता है किसी भी मटेरियल का, यील्ड प्लेट्यू या फिर जो भी है, जैसे Hysd के केस में ही ले लो, इस तरह का कर्व जा रहा है, है ना, और लास्ट में अंतिम में जाके एक पर्टिकुलर टाइम पे फ्रैक्चर हो गया। तो यहाँ पे दो स्ट्रेन आपको दिख रहा है, और ये पॉइंट को मैं कह रहा हूं इलास्टिक लिमिट, मान लो इलास्टिक लिमिट।
तो अप टू फ्रैक्चर पॉइंट, ठीक है, ये फ्रैक्चर हो गया, यहाँ पे ये पॉइंट एफ है, फ्रैक्चर पॉइंट है ना। तो फ्रैक्चर पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो भी स्ट्रेन आपको दिख रहा है, टूटने से पहले तक जो भी डिफॉर्मेशन हुआ टोटल डिफॉर्मेशन हुआ है। तो ये टोटल डिफॉर्मेशन को बेसिकली आप दो हिस्सों में कवर कर सकते हैं, एक तो ये इलास्टिक स्ट्रेन, दूसरा प्लास्टिक स्ट्रेन। इनिशियल वाला ये इलास्टिक स्ट्रेन जो कि बहुत कम है, और ये प्लास्टिक स्ट्रेन। यही नोट लिखने के लिए कह रहा था, elastic strain, plastic strain. Elastic strain recoverable है, मतलब लोड जो भी हमने लगाया है मटेरियल के ऊपर, अगर वो लोड हम रिमूव कर दें तो इलास्टिक स्ट्रेन भी खत्म हो जाती है। लेकिन plastic strain is non recoverable, मतलब जो लोड लगाया वो लोड को रिमूव भी कर दोगे तो अगर प्लास्टिक डिफॉर्मेशन हो गया है तो वो डिफॉर्मेशन मटेरियल में रहेगा permanently, that is non recoverable. समझ में आ रहा है? तो स्ट्रेन को हमने दो हिस्सों में तोड़ दिया, इसको एक नोट बना के लिख लो, elastic strain, plastic strain. Now अब एक चीज और, यही इलास्टिक लिमिट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेन है और ये फ्रैक्चर के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेन है, है ना, तो ये, ये वाला रेंज अगर ज्यादा है, ठीक है, इलास्टिक और फ्रैक्चर के बीच में अगर स्ट्रेन ज्यादा आपको देखने को मिल रहा है किसी मटेरियल में, तो वो मटेरियल हो जाएगा डक्टाइल, और किसी मटेरियल में अगर कम है तो वो मटेरियल हो जाएगा आपका ब्रिटल। तो जैसे माइल्ड स्टील के केस में अगर मैं बात करूं, ये जो प्लास्टिक स्ट्रेन है, मतलब इलास्टिक लिमिट के बाद से टोटल यहां तक ब्रेकिंग तक प्लास्टिक स्ट्रेन, तो ये जो प्लास्टिक स्ट्रेन है P S is approximately equal to ten to fifteen times, ten to fifteen times of elastic strain E S, ऐसे लिख देता हूं सिंपली, है ना, for mild steel, for F E two fifty. दिख रहा है आपको, लिखने में कोई गड़बड़ी नहीं होगी, आप लिखिए नोट बना के। इसलिए ये डक्टाइल होती है, इसलिए ये डक्टाइल होती है। लेकिन Hysd के केस में ये चीज उतना नहीं होता है, प्लस Hysd के केस में यील्ड प्लेट्यू वगैरह नहीं है, इसलिए वो डक्टाइल नहीं होती है, वो ब्रिटल होती है। लेकिन आजकल जो हमारे पास मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस अवेलेबल है डियर बॉय, लेटेस्ट जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस अवेलेबल है उसमें हम हाई स्ट्रेंथ स्टील को भी डक्टाइल बना सकते हैं। हम बनाते हैं जैसे टीएमटी बार्स होते हैं, है ना, टीएमटी, वो डक्टाइल भी, उसमें डक्टिलिटी भी अच्छी खासी देखने को मिलती है, कोरिजन रेजिस्टेंस भी होते हैं वो, प्लस आपका हाई स्ट्रेंथ भी होता है उसमें।
ठीक है, वो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के ऊपर डिपेंड करता है, अलग-अलग मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आ चुकी है, एडवांसमेंट हो चुकी है, है ना। तो हमारे पास ऐसा नहीं है कि हम हाई यील्ड स्ट्रेंथ बार जो होते हैं उसको डक्टाइल नहीं बना सकते, नहीं, मैकेनिज्म अवेलेबल है आज के टाइम पे। ठीक है, बस ये थ्योरी है समझने के लिए, तो हम समझ रहे हैं चीजों को, लेकिन आज के टाइम पे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हमारे पास अवेलेबल है, हम हाई यील्ड स्ट्रेंथ बार को भी डक्टाइल बना सकते हैं। F E, F E five hundred D ऐसा भी आता है आपका, F E five hundred D, F E four four one five D, ऐसा। ये डी जो रिप्रेजेंटेशन होती है, D for ductility, D for ductility, ये ग्रेड ऑफ स्टील भी अवेलेबल है। समझ में आ रहा है बात? ठीक है, अब देखो एक चीज, जहां पर भी अर्थक्वेक से रिलेटेड डिजाइन हो रही है, अर्थक्वेक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर आप बना रहे हो, तो वहां पे एक ही चीज सबसे ज्यादा जरूरत होती है, मायने होती है जिसकी, वो है डक्टिलिटी। तो जिसकी डक्टिलिटी ज्यादा होगी जिस स्टील की, उसी स्टील का हम यूज करेंगे अर्थक्वेक डिजाइन में। तो ऐसे एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछेंगे, है ना, कि अर्थक्वेक रेजिस्टेंस स्ट्रक्चर के डिजाइन में मटेरियल के अंदर क्या एक इंपॉर्टेंट ऐसा प्रॉपर्टी है जिसका सिग्निफिकेंस ज्यादा है डक्टिलिटी का, है ना। तो आपको फिर ऑप्शंस भी दे देंगे, मान लो F E two fifty, F E four one five, F E five hundred, इनमें से कौन सा यूज करोगे? F E two fifty use करेंगे। समझ में आ रहा है? ऐसा Hysd बार के केस में और एक ग्रेड भी आपको देखने को मिलता है जिसको हम कहते हैं एफ ई फाइव फिफ्टी, है ना। यहाँ पे लिखता हूँ, नीचे जगह नहीं है, एक मिनट, मैं ऊपर कहीं पे यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको भी आप नोट में डाल दो। F E five fifty, F E five fifty grade of steel का जो फ्रैक्चर स्ट्रेन होता है इट इज एट परसेंट। ठीक है, ये जो डेटा मैं दे रहा हूँ, ये जो data F E four one five का इतना, एफ ई टू फिफ्टी का इतना, इसका इतना, ये किसके अकॉर्डिंग दे रहा हूँ? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग। इन्होंने ये लिमिट सेट किया है, बी आई एस लिमिट सही है। Indian standard code, I S code में भी सेम डेटा को फॉलो किया जाता है, है ना। तो ये लिमिट भी किसने दिया है ये चीज भी मालूम होना चाहिए। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने ये लिमिट सेट किया है। अब ये जो इलोंगेशंस हैं, ठीक है, ये जो इलोंगेशंस हैं ये मिनिमम वैल्यू है कि इस ग्रेड के लिए मिनिमम इतना होना चाहिए, एफ ई फाइव हंड्रेड के लिए मिनिमम इतना होना चाहिए। इलोंगेशंस ही तो है, है ना। फ्रैक्चर तक में इलोंगेशंस आपको उतना देखने को मिल रहा है, उतना परसेंटेज, ये ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने सेट किया है। समझ में आ रहा है? ओके, तो यहाँ तक आप लोग लिख लीजिए। ये नोट पॉइंट में जो भी चीज मैंने लिखवाया सब एग्जाम में ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड पॉइंट्स हैं, सारा सारा का सारा कुछ अभी बहुत सारा लिखना है, है ना। तो इन नोट पॉइंट को लिखो।
हाथ जल गया है बाबू मेरा, फिर भी पढ़ा रहा हूँ। अच्छा ये डायग्राम भी बना लो, ठीक है, ये डायग्राम भी बना लो, ये लिख लो, ये ये सारा डेटा भी लिख लो, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, सब कुछ एग्जाम में पूछा हुआ है जितना भी पॉइंट एक्सप्लेन किया हूँ, है ना। ये डायग्राम पे तो अभी आएंगे जब इलास्टिसिटी का कॉन्सेप्ट मैं फिर से दोबारा भी समझाऊंगा। अच्छा एक चीज और यहीं पर बात करता हूँ, सुन लो एक बार बात फिर से दोबारा एक बार सुनो। देखो मैंने बोला ये कॉन्सेप्ट Hysd में यूज हो रहा है। बेसिकली क्या होता है, माइल्ड स्टील से ही हम H, सभी तरह का स्टील माइल्ड स्टील से ही बनाते हैं। माइल्ड स्टील ही होता है हमारे पास मेन स्टील, उसी में फिर उसी को यूज करके हम Hysd वगैरह भी बन, बनाते हैं। सब चीज वहीं से बनाए कहीं ना कहीं, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की वो सब वो सब बातें हैं। लेकिन अभी मैं एक चीज आपको समझाना चाहता हूं, समझो बात को। देखो ये जो लोडिंग अनलोडिंग मैंने बताया, इसका अगर साइक, साइकिल हम प्रोवाइड करेंगे, मतलब लोड किया अनलोड किया, लोड किया अनलोड किया, लोड किया अनलोड किया, बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट बात कर रहा हूं मैं, इधर beyond elastic limit, elastic limit के बियॉन्ड आपने स्ट्रेसिंग किया फिर अनलोडिंग किया, ठीक है, तो कुछ ना कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन आ गया। फिर से आपने स्ट्रेसिंग किया फिर अनलोडिंग किया, फिर कुछ ना कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन आ गया, फिर स्ट्रेसिंग किया अनलोडिंग किया, फिर कुछ ना कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन आ गया। इस तरह से साइकिल चल रहा है। इस कारण से मैंने एक पॉइंट लिखवाया कि yield strength of material increase हो जाती है। क्या होती है? इस तरह से अगर हम बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट मटेरियल को स्ट्रेस करेंगे फिर अनलोड करेंगे तो मटेरियल का यील्ड स्ट्रेंथ बढ़ जाता है। क्या, क्यों बढ़ जाता है? सोचने वाली बात है, सुनिए, समझिए, सोचिए। देखो मान लो तुम हो, तुम्हारा इलास्टिक लिमिट है 100, मतलब 100 कुछ भी, मतलब 100 किलो न्यूटन का लोड तुम ले सकते हो, उसके करस्पॉन्डिंग आपका इलास्टिक लिमिट हो गया रीच। अभी मैंने क्या किया, जबरदस्ती जबरदस्ती आपके ऊपर 120 किलो न्यूटन का लोड लगाया और तुमने झेल लिया, आपने उस लोड को झेल लिया। हाँ भले थोड़ा डिफॉर्म किए लेकिन लोड को तुमने झेल लिया, अभी तक तुम फे, फेल नहीं हुए हो, अभी तक फेल नहीं हुए। फेल मतलब सोचो कि क्रैक डेवलपमेंट नहीं हुआ है मटेरियल के अंदर, तुम नहीं टूटे, तुमने लोड को झेल लिया। 120 पर भी मेरे मन में बड़ी लालच, अरे और दो, 130 किया और थोड़ा दबोगे, ठीक है, और कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन होगा, लेकिन फिर 130 को भी झेल लिया। ऐसे करते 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 तो ऐसे करते करते आप 150 तक झेल लिया मान लो। तो यहाँ पे हुआ क्या, आपका इलास्टिक लिमिट कहीं और है, है ना, लेकिन आप झेल कहां तक रहे हो, विदाउट फेलियर विदाउट क्रैक आप झेल रहे हो कहां तक, आप झेल रहे हो 150 तक।
और मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे लोड लगा रहा हूँ, फिर लोड को रिमूव कर रहा हूँ, लोड लगा रहा हूँ, मतलब जैसे पहले 100 लगाया, फिर 120 लगाया, लोड को लगाया, रिमूव किया, फिर तुम थोड़ा सा रिलैक्स हुए, फिर लगा दिया, फिर दबे, फिर, फिर जब रिमूव किया फिर रिलैक्स हुए। लेकिन रिलैक्स हो रहे हो तो अपने ओरिजिनल स्टेट पे नहीं जा रहे हो, है ना, कुछ ना कुछ तो इफेक्ट तो आया होगा, परमानेंट डिफॉर्मेशन कुछ ना कुछ देखने को मिला होगा। लेकिन इस कारण से हो क्या रहा है, आपका क्षमता बढ़ रहा है। मेरे को समझ में आ रही है कि आप लोडिंग ले पा रहे हो 130 तक भी, 140 तक भी, 150 तक भी, समझ में आ रहा है। ये चीज हम करते हैं, हम कंटिन्यूअसली स्ट्रेस करते हैं बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट, फिर अनलोड करते हैं, स्ट्रेस करते हैं, अनलोड करते हैं। इस कारण से यील्ड प्लेट्यू जो है, जो माइल्ड स्टील के केस में यील्ड प्लेट्यू आपको देखने को मिल रहा है, वो यील्ड प्लेट्यू खत्म हो जाती है। तो यील्ड प्लेट्यू को खत्म करने का यही कॉन्सेप्ट है। इस तरह से हम यील्ड प्लेट्यू को खत्म करते हैं, समझ में आ रहा है। Continuous stressing beyond elastic limit and unloading, stressing unloading, इस तरह से करके माइल्ड स्टील के केस में जो यील्ड प्लेट्यू है उसको खत्म कर दिया जाता है। और ये कॉन्सेप्ट क्या है, बेसिकली स्ट्रेन हार्डनिंग का, क्योंकि आपके अंदर जो मोलिकुलर लेवल पर रीओरिएंटेशन, रीएडजस्टमेंट वगैरह कुछ हुआ होगा, तो यही कॉन्सेप्ट तो हमने देखा था स्ट्रेन हार्डनिंग में। जब मोलिकुलर लेवल पर रीओरिएंटेशन वगैरह होता है पार्टिकल्स का, तब स्ट्रेन हार्डनिंग फेज देखने को मिलता है। तो कम डिफॉर्मेशन पे आप लोड फिर कैरी कर पा रहे हो फेलियर होने तक। यही कॉन्सेप्ट बेसिकली है स्ट्रेन हार्डनिंग की। यील्ड प्लेट्यू को हम रिमूव करवाते हैं और मटेरियल का यील्ड स्ट्रेंथ बढ़ जाता है, तो वही जो स्टील है माइल्ड स्टील, वो Hysd में कन्वर्ट हो जाता है, high yield strength deform bar. लेकिन उसकी डक्टिलिटी कम होती है क्योंकि उसमें जो इलोंगेशंस है, डिफॉर्मेशंस, वो कम हो रहे हैं। इलास्टिक है ना, मतलब जो फ्रैक्चर तक में डिफॉर्मेशंस है इलास्टिक लिमिट के बाद वो कम हो जाते हैं, लेकिन लोड वो ले रहा है। समझ में आ रहा बात? ये बैकग्राउंड है, तो ध्यान रखना, ठीक है। आगे लिखवाऊंगा जब हम इलास्टिसिटी का कॉन्सेप्ट वगैरह करेंगे, है ना, तो वहां पे ये लोडिंग अनलोडिंग फिर से समझाऊंगा। अभी जस्ट समझाने के लिए समझा दिया, इस चीज के ऊपर फिर से दोबारा आएंगे, इसके अंदर चलेंगे, है ना, स्ट्रेन एनर्जी के कॉन्सेप्ट वगैरह को मैं डिस्कस करूंगा, तो वहां पे इसके ऊपर फिर दोबारा आऊंगा। लेकिन अभी जो कॉन्सेप्ट मैंने डिस्कस किया, इस चीज को ध्यान रखना आप माइंड में, ओके। वो जो पॉइंट का जस्टिफिकेशन किया कि इलास्टिक लिमिट के बियॉन्ड कंटिन्यूअसली लोडिंग अनलोडिंग हम करेंगे, है ना, तो मटेरियल की यील्ड पॉइंट बढ़ जाती है। तो इसी तरह से यही कॉन्सेप्ट को यूज करके जो माइल्ड स्टील होता है उसका यील्ड प्लेट्यू हम रिमूव करवाते हैं, है ना। और ये कॉन्सेप्ट बेसिकली स्ट्रेन हार्डनिंग की कॉन्सेप्ट है, क्योंकि मॉलिक्यूलर लेवल पे मॉलिक्यूल्स की रीएडजस्टमेंट चल रही होती है अंदर अंदर मटेरियल में, लोड वो ज्यादा ले पा रहा है, डिफॉर्मेशंस कम है।
यील्ड स्ट्रेंथ बढ़ गई लेकिन फ्रैक्चर पॉइंट के करस्पॉन्डिंग डिफॉर्मेशन कम आपको देखने को मिल रहा है, इसलिए वो ब्रिटल है, डक्टाइल नहीं। बात करते करते एक टॉपिक के ऊपर बात करते ही रहते हैं ना, कोई टॉपिक को खत्म भी करना है यार, दूसरा टॉपिक भी चलना है, समझ, समझ रहे हो तो चीजों को। आगे एक चीज और बात करता हूँ, जैसे अर्थक्वेक रेजिस्टेंस डिजाइन का मैंने बात किया है ना, तो उसके ऊपर एक चीज आप ध्यान रखना कि जब भी हम अर्थक्वेक प्रोन एरिया में स्ट्रक्चर बनाएँगे या कोई बिल्डिंग बना रहे हैं तो जो मिनिमम, मिनिमम नहीं मैक्सिमम ग्रेड ऑफ रेनफोर्समेंट जो है वो F E four one five है, उससे ज्यादा ग्रेड ऑफ स्टील हम यूज नहीं करेंगे। समझ गए? ये ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने, इंडियन ब्यूरो बी आई एस ने भी इस पर लिमिट लगाया है, प्लस अपना आई एस कोड ने भी इस पर लिमिट लगाया है। जो अर्थक्वेक रेजिस्टेंस डिजाइन का अपना कोड है उन्होंने भी लिमिट लगाया है, plus bureau of Indian standard ने भी लिमिट लगाया है। Maximum grade of reinforcement that can be used in earthquake resistance structure is 415, Fe 415। समझ गए? Fe 415 से ज्यादा नहीं। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछेगा। प्लस दूसरा बात, अर्थक्वेक रेजिस्टेंस स्ट्रक्चर का जो डिजाइन है उसमें हम किस बात पे ध्यान ज्यादा फोकस करना चाहिए हमको, जितना से जितना लो ग्रेड स्टील हो, क्योंकि लो ग्रेड स्टील होगा तो उसका डक्टिलिटी ज्यादा होगा, क्योंकि लो कार्बन स्टील होगा, है ना। तो Fe two fifty is best suitable, अधिकतम यूज होता है Fe two fifty का। लेकिन आपको अगर थोड़ा सा हाई स्ट्रेंथ पे जाना भी है तो Fe four one five तक जाइए, उससे ज्यादा नहीं। समझ में आ रहा है? प्लस एक कॉन्सेप्ट आप आरसीसी में और पढ़ोगे, देखो जहाँ डक्टाइल बिहेवियर हमको चाहिए होती है वहाँ हम पतला रेनफोर्समेंट यूज करते हैं, ज्यादा मोटा रेनफोर्समेंट भी यूज नहीं करते, है ना। जो डायामीटर में अगर बार कम, उसका साइज कम होता है तो उसमें डक्टिलिटी बिहेवियर आपको ज्यादा देखने को मिलता है कहीं ना कहीं, ये इफेक्ट भी एक आती है निकल के। तो small diameter bar are used in earthquake resistance structures, तो इस चीज पे भी आप, मतलब इस चीज को भी आप ध्यान रखना, ठीक है, एग्जाम ओरिएंटेड बातें हैं। चलिए तो इसको लिखवाएँगे आरसीसी में फिर से, लेकिन अभी यहाँ बात आ रही थी तो बात बोल देने से क्या होता है, दिमाग में रह जाता है। ओके, तो एग्जाम में कभी क्वेश्चन दिखेगा तो टिक लगा दोगे आप। चलो थ्योरी आ गया है ना, यहाँ तक कंप्लीट। अब थ्योरी लिखना चालू करो। Note, all the grade of steel, पहला नोट लिखिए, all the grade of steel have same Young's modulus of elasticity, that is initial stress strain curve is same for all steel, लगभग यही हम एज्यूम करके चलते हैं। और ये यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की वैल्यू कितना है, इसका value E S equal to two into ten to the power five newton per M M square हम कंसिडर करते हैं।
याद रखना, या फिर two into ten to the power five M P A इसको बोलते हैं, मेगापास्कल, याद रखना। अब देखो जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व हमने देखा था Hysd का, उसमें डिफरेंट पॉइंट्स जो हमने देखा था वो क्या था, प्रोपोर्शनल लिमिट या फिर इसको लीनियर लिमिट भी बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर में स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का लीनियर बिहेवियर ये शो करता है, और within linear limit only Hooke's law is valid, जो आगे हम पढ़ रहे होंगे। Hooke's law is valid, valid up to this point only, ठीक है। नाउ बी इलास्टिक लिमिट है, सी यील्ड लिमिट है, यू अल्टीमेट लिमिट या अल्टीमेट पॉइंट कह लो, एफ फ्रैक्चर पॉइंट, इसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन वगैरह मैंने आपको बता ही दिया है, तो ध्यान रहेगा चीजें। चलो आगे बात करते हैं, लिखना चालू करो, Hysd स्टील के लिए लिखना चालू करो। Determining the yield stress for Hysd या फिर हाई टेंसाइल स्टील कह लो, इनके लिए हम यील्ड स्ट्रेस को कैसे डिटरमाइन करते हैं, क्योंकि मैंने बता रखा लॉजिक, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में क्लियर यील्ड पॉइंट आपको विजिबल नहीं है, शो नहीं है, दिखता नहीं है, इसलिए जैसे माइल्ड स्टील में एक किंक दिखती है, kink, K I N K, kink है ना, एक किंक हुआ, फिर यील्ड प्लेट्यू, फिर स्ट्रेन हार्डनिंग वगैरह, तो हमें यील्ड स्ट्रेस वहां पे विजिबल है, दिख रहा है, क्लियर कट है, आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं, आइडेंटिफिकेशन मिल रहा है, लेकिन Hysd के केस में वो सब चीजें नहीं मिलती है। प्लस और भी कुछ डक्टाइल मटेरियल्स होते हैं बहुत तरह के अलग अलग, जैसे एल्यूमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, इनके भी स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में आपको क्लियर कट यील्ड पॉइंट नहीं दिखता है। तो वहां पर भी सेम कॉन्सेप्ट जो अभी हम देख रहे हैं, इसी तरह का कुछ कॉन्सेप्ट वहां पर भी हम यूज करते हैं, ठीक है। तो अभी फिलहाल लिखिए Hysd के लिए, when steel is stressed beyond its elastic limit, Hysd steel का बात हो रहा है, बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट आपने स्ट्रेस कर दिया, and then unloaded, and then unloaded comma then it return to an unstressed state. Beyond elastic limit आपने लोडिंग किया है, ठीक है, फिर अनलोड कर रहे हो, तो अनलोड करोगे तो लोड रिमूव हो गई, तो अनस्ट्रेस्ड कंडीशन में वो आ जाएगा in elastic manner, elastic manner में आएगी, मतलब कुछ ना कुछ रिगेन हुआ है ना, जो मतलब जो भी डिफॉर्मेशंस हुआ था कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशंस रिमूव हो रहा है। बट लेकिन next point, the path followed to zero stress will not be original path O A. मैंने बोला था, याद करो जब लोडिंग अनलोडिंग पढ़ाया था, अगर with in elastic limit stress करते तब अनलोड करते, तब जो पाथ फॉलो करता वो ओ ए वाला ही पाथ फॉलो करता। एक मिनट, वो इसको मैंने बी लिख दिया था, इसको ए कर लो, ठीक है। ये ओरिजिन पॉइंट ओ, ये ए, ठीक है, तो इस डायग्राम से रिलेट कर पाओगे। और ये जो ए पॉइंट है ये इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट है, ठीक है। ये ए पॉइंट किसका बात हो रहा है, इलास्टिक लिमिट वाला पॉइंट का बात हो रहा है। Unstressed in elastic manner, the path followed by zero stress, एक minute, the path followed followed to zero stress will not be the original path OA. Clear है? The unloading curve has, लेकिन जो अनलोडिंग कर्व मिलेगा उसका स्लोप जो है OA के स्लोप के बराबर का ही स्लोप रहेगा, ये बात भी देख रखे हो। आगे there will be a permanent strain called permanent set, और ये जो परमानेंट स्ट्रेन मिल रहा है आपको उसको हम परमानेंट सेट बोलते हैं after unloading. Yield stress is defined as stress at the point of unloading, stress at point of unloading that correspond to a permanent strain of 0.002। मतलब, मतलब वही कि 0.002 का हम स्ट्रेन देखेंगे स्ट्रेन एक्सिस पे आफ्टर अनलोडिंग, ठीक है। मतलब ऐसा समझो अनलोड हो गया मटेरियल, अनलोड जब मटेरियल आप लोडिंग अनलोडिंग कर रहे हो, लोडिंग अनलोडिंग कर रहे हो, तो जो अनलोडिंग कर्व है वो अगर आके 0.002 परमानेंट स्ट्रेन पर कट कर रहा है, मतलब इतना का परमानेंट स्ट्रेन आपको देखने को मिल रहा है, तो इसी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है आपका, तो ये 0.002 परमानेंट स्ट्रेन पर आप ओ ए जो स्लोप था उस स्लोप पर एक लाइन ड्रॉ करोगे, स्ट्रेट लाइन उसी स्लोप से, तो वो लाइन जाके कट करेगा कहीं ना कहीं स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व को, तो वो पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस है उसी को हम यील्ड स्ट्रेस कह देंगे Hysd के केस। तो कितने परमानेंट स्ट्रेन पे, 0.002 परमानेंट स्ट्रेन पे, मतलब ये क्या हुआ, 0.2% ऑफसेट आप ले रहे हो स्ट्रेन एक्सिस पे। ध्यान रहेगा बात, समझ गए इन चीजों को, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। Therefore to determine yield stress 0.02% offset method is used Hysd या हाई टेंसाइल स्टील के केस में। In Hysd stress strain curve no yield plateau is observed, किसी भी तरह का यील्ड प्लेट्यू आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, है ना, वो चीज हमने लिखा, उसका साइलेंट फीचर था ये। आगे लिखो, Hysd steel, it is high carbon steel and expensive, महँगे होते हैं, इस चीज को भी लिख लो। It is hence brittle material, हेंस लिखने का कोई जरूरत नहीं। अच्छा, हाई कार्बन स्टील है, हाँ ठीक है। It is hence brittle material, क्योंकि हाई कार्बन स्टील है इसलिए ब्रिटल मटेरियल है। स्ट्रेंथ इज हाई, स्ट्रेंथ इसका हाई होता है बट डक्टिलिटी इज लो, इसकी डक्टिलिटी कम होती है। These are more elastic as elastic limit is also high, is also high, also लिख लो, ठीक है, इज ऑल्सो हाई, इसलिए वो मोर इलास्टिक होता है। आगे एक नोट, नोट नहीं, एक टॉपिक का हेडिंग डालिए, concept of proof stress, concept of proof stress topic ही डालिए, ठीक है। वो Hysd का खत्म हो गया, ठीक है, वो सारा खत्म हो गया। अब एक नया टॉपिक बनाओ, हेडिंग डालो कंसेप्ट ऑफ प्रूफ स्ट्रेस। आगे लिखिए, the concept of proof stress is used for those ductile material. किसके लिए यूज कर रहे हैं हम प्रूफ स्ट्रेस का concept? For those ductile material. पहला point, proof stress concept is used for which material? Ductile material पूछेंगे एग्जाम में। Which ductile material which do not show its clear yield limit या yield point in stress strain curve. मतलब सेम हमको यील्ड, यील्ड पॉइंट निकालनी है ऐसे डक्टाइल मटेरियल की जिसके स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में क्लियर यील्ड पॉइंट शो नहीं कर रहा है, तो हम concept of proof stress use करते हैं। For those material to determine yield stress और design stress, the concept of proof stress is used. समझ गए? वेल, तो कैसे हम यूज करते हैं देखिए। अच्छा, ये तो कौन कौन से मटेरियल है? जैसे आपका एल्यूमिनियम है, कॉपर है, ठीक है, गोल्ड, एयू गोल्ड, गोल्ड ले लो, सिल्वर ले लो, ठीक है, फिर कॉपर ले लो, ये सारे मटेरियल का बात हम कर रहे हैं अभी। ओके, तो देखिए कैसे, जैसे ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व आपको मिल गया, इन डिफरेंट मटेरियल का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व मैं अलग से भी दिखाऊंगा। ओके, ये सिग्मा है, ये स्ट्रेन है, तो मान लो कोई एक स्ट्रेस स्ट्रेन है, वही Hysd जैसा ही कुछ है, मान लो ऐसा किसी मटेरियल का, तो इसका भी अपना एक प्रोपोर्शनल लिमिट होगा। मान लो ये प्रोपोर्शनल लिमिट है P, तो ये O, तो O से P जो स्लोप है वो तो स्लोप आपका लीनियर लिमिट है, वो स्लोप आपका कांस्टेंट है, है ना, और वो स्लोप कितना होगा इस मटेरियल का, जो भी ये मटेरियल है उसका जो भी यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है उसके बराबर। यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी सभी स्टील का मैंने बोला कॉमन, लेकिन सभी डिफरेंट मटेरियल का स्टील के बराबर हो ऐसा कोई जरूरी तो नहीं है। एल्यूमिनियम का देखा है आपने, सबका कम होता है, समझ में आ रहा है बात, है ना। तो इस मटेरियल का जो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी होगा उसी के बराबर का वो स्लोप होगा, है ना। E of that particular material, उसका ई, ई एस यहाँ पे इसलिए नहीं लिख रहा हूँ, स्टील नहीं है, सी केवल मैं ई लिखा हूँ। तो ये लीनियर है, this line is linear, linear, और ये है आपका पी जो है ये आपका प्रोपोर्शनल लिमिट है, प्रोपोर्शनल लिमिट।
अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल के लिए अलग-अलग ऑफसेट के वैल्यूज हैं स्ट्रेन के। जैसे एल्यूमिनियम के लिए वही हम 0.2% कंसिडर करते हैं। एल्यूमिनियम के लिए जो हम Hysd स्टील के लिए कंसिडर किए थे उतना ही एल्यूमिनियम के लिए लिया जाता है। फिर गोल्ड के लिए अलग है, गोल्ड के लिए लगभग 1.15% है, सिल्वर के लिए लगभग 1.5% हम ऑफसेट लेते हैं। तो अलग-अलग मटेरियल के लिए अलग-अलग ऑफसेट स्ट्रेन एक्सिस पे। तो फॉर एग्जांपल मैं एल्यूमिनियम का आपको समझा रहा हूँ और किसके केस में कितना ऑफसेट लेते हैं वो भी आपको अभी लिखवा दूंगा। फॉर एग्जांपल मैं एल्यूमिनियम का ले रहा हूँ तो 0.2% स्ट्रेन मतलब 0.002 जो अभी Hysd के केस में किया उतना ही स्ट्रेन एक्सिस पे मैं एक पॉइंट कट करूंगा। कर दिया मैंने कट, ये लो, ये पॉइंट आ गया 0.2% स्ट्रेन, ठीक है। जैसे ये हम एल्यूमिनियम के लिए अभी कर रहे हैं, एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम के लिए ये चीज हम कर रहे हैं, अभी निकाल रहे हैं। एल्यूमिनियम के लिए ये डेटा वैलिड है 0.2% स्ट्रेन। गोल्ड के लिए, सिल्वर के लिए, कॉपर के लिए, अलग-अलग मटेरियल के लिए अलग-अलग स्ट्रेन ऑफसेट हम लेते हैं। तो एल्यूमिनियम के लिए लिया 0.2%। अब यहां से हम एक लाइन ड्रॉ करते चलेंगे at slope equal to slope of OP line, तो ड्रॉ करते चलेंगे एक लीनियर लाइन, ठीक है। अब मेरा बगल में आ गया थोड़ा, आप ड्रॉ कर लेना सही सही स्केल को यूज करके। तो ये लाइन स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व को कहीं पे जाके कट करेगा, इसके करस्पॉन्डिंग का जो स्ट्रेस आपको देखने को मिल रहा है उसी को हम सिग्मा पी और सिग्मा वाई कह देते हैं। प्रूफ स्ट्रेस और यील्ड स्ट्रेस और डिजाइन स्ट्रेस, जो भी है। डिजाइन स्ट्रेस निकालने के लिए फिर factor of safety of that particular material जो भी होगा उसको हम डिवाइड करके फिर डिजाइन स्ट्रेस निकालेंगे, वो अलग चीज है। लेकिन प्रूफ स्ट्रेस या यील्ड स्ट्रेस, इसी स्ट्रेस को हम कह देते हैं। यही है कॉन्सेप्ट ऑफ प्रूफ स्ट्रेस। तो ये बेसिकली यूज करते हैं हम उन डक्टाइल मटेरियल्स के लिए जिनके स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में ऑब्वियस या क्लियर कट यील्ड पॉइंट या यील्ड लिमिट शो नहीं कर रहा होता है, उन मटेरियल के लिए इस कॉन्सेप्ट को हम यूज करते हैं, है ना। तो ये जो स्ट्रेन एक्सिस पे जो हम ऑफसेट ले रहे होते हैं इनका वैल्यू अलग-अलग है फॉर अलग-अलग मटेरियल, सब के लिए सेम नहीं है 0.2%, it is different for different different material. इस चीज को भी आप ध्यान रखना, ठीक है। चलो यार आगे लिखते हैं। अब ये जो ऑफसेट के वैल्यू है, जैसे एल्यूमिनियम के लिए यहीं पे लिख लो 0.2% स्ट्रेन एक्सिस पे हम ऑफसेट लेते हैं। जैसे गोल्ड के, गोल्ड के वो हम बोलते हैं AU 1.15% हम लेते हैं।
सिल्वर लगभग 1.5% तक चलती है इसमें ऑफसेट, है ना। इतना परसेंट स्ट्रेन पर ऑफसेट लेके फिर वहाँ से जो आपका इनिशियल स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का जो लीनियर वाला पोर्शन होता है उसका जो स्लोप है उस स्लोप पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं। वो लाइन जहाँ पे स्ट्रेस स्ट्रेन को कट करता है उसके करस्पॉन्डिंग का जो स्ट्रेस है उसी को प्रूफ स्ट्रेस या यील्ड स्ट्रेस कहा जाता है for this type of material. Clear है? ठीक, आगे लिखते हैं, यहाँ तक लिख लिया। According to this method an offset से 0.2% फॉर एल्यूमिनियम, देखो एल्यूमिनियम अलग से मैंने बोला, अलग से 0.2% for aluminium is taken on strain axis, comma from this point a parallel line is drawn to, to the slope of initial stress strain curve, है ना, किस स्लोप पे, जो इनिशियल स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है वही उसी स्लोप पे। The intersection of the parallel line जो आप ड्रॉ कर रहे हो with stress strain curve sigma epsilon curve is known as design point, उसी को हम डिजाइन पॉइंट कहते हैं। And the stress corresponding to it is called proof stress और यील्ड स्ट्रेस, ठीक है, और उस पॉइंट को हम डिजाइन पॉइंट कहते हैं। Slope what? Slope of this parallel line is slope equal to initial stress strain curve. Aluminium के लिए जैसे 0.2%, गोल्ड के लिए जैसे 1.15%, सिल्वर के लिए जैसे 1.5%, एग्जांपल मैंने आपको लिखवा दिया है ना। ये डक्टाइल मटेरियल के लिए कॉन्सेप्ट को यूज कर रहे हैं हम। This concept is basically used to find yield limit because we are not able to locate definite, मैंने बोला था प्लास्टिक पॉइंट, है ना, definite plastic point in case of such material. मतलब जहाँ पर आपको पहला यील्डिंग देखने को मिलेगा वो आसपास का पॉइंट हम डेफिनाइट पॉइंट लोकेट नहीं कर पा रहे होते हैं। जैसे माइल्ड स्टील के केस में हम लोकेट कर लेते हैं कि ये है ऐसा, ये पॉइंट आपका प्लास्टिक पॉइंट, यहाँ से यील्डिंग अब चालू हो गई, तो इसी के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस है उसी को हम सिग्मा बाई यील्ड स्ट्रेस कह देते हैं। लेकिन यही चीज हम इस तरह के मटेरियल के केस में लोकेट नहीं कर पा रहे होते हैं। क्या नहीं लोकेट कर पा रहे होते हैं? डेफिनाइट प्लास्टिक पॉइंट। समझ में आ रही है बात? ओके, तो यहाँ तक लिखिए। अब मैं सोच रहा हूँ यार वो जो अर्थक्वेक वाला नोट लिखवाया था उसको भी लिखवा देता हूँ, है ना। नोट लिखने में क्या जाता है, ध्यान रहेगा, कॉपी पे रहेगा बात। तो maximum grade of steel equal to F E four one five पहला, ठीक है, for earthquake resistance structure, earthquake resistant structure design लिख लो, उसमें ये लिमिट है। दूसरा, अर्थक्वेक रेजिस्टेंस डिजाइन में डक्टिलिटी is important. तीसरा, use of low grade steel is preferred, steel is preferred. देखो चीजें हमको एग्जाम ओरिएंटेड पढ़नी है बाबू, है ना, और आपको कंटेंट से समझ में आ रहा होगा। किताब कॉपी में बहुत सारी बातें लिखा हुआ रहता है, दूसरे दूसरे ज्ञानी विज्ञानी आप देखोगे बहुत तरह का ऑनलाइन पीडीएफ टीचर का वायरल होते रहता है, है ना, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट का, वो पूरा किताब कॉपी छाप दिए होते हैं पीडीएफ में। अरे भाई उससे अच्छा किताब पढ़ लो। जब <laughs> बात समझ रहे हो कि नहीं, वो पीडीएफ बस वायरल होता है, वो पढ़ाते कुछ नहीं है, लेकिन हम जितना पढ़ाएँगे उससे ज़्यादा पढ़ाएँगे, एग्जाम ओरिएंटेड आपको बताएँगे चीज़ों को अच्छे से, और आपके एग्जाम, कोई भी एग्जाम हो क्वालिफाई कर लोगे। बस चीज़ों को जो बताता चल रहा हूँ उसको सुनते चलो, अच्छे से समझते चलो, कैप्चर करते चलो, ये चीज़ को मिस नहीं करना आप, ठीक है। ये नोट लिख लीजिए फॉर अर्थक्वेक रेजिस्टेंस डिजाइन, ये नोट है क्योंकि उसके ऊपर बात किए थे तो तीन बातें हमने लिख लिया, और बाकी सब आरसीसी में अपन लोग बात करेंगे, ठीक है। रिइंफोर्स्ड सीमेंट कंक्रीट डिजाइन, वहाँ पे आपका अर्थक्वेक का डिजाइन भी है, वाटर टैंक का डिजाइन है, तो उन सब डिजाइन पे वहाँ पे चर्चा करेंगे इन सब टॉपिक के ऊपर डिटेल रूप में। और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, देखेंगे वहाँ पे, लेकिन ऑब्जेक्टिव में बस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इतना ही आता है वहाँ से, इससे ज़्यादा नहीं आता है। चलो यार अब एक नोट बना लो फिर से, और ये जो पेज में लिखा है इसको लिखो। अब ये क्लियर कट आपको अंडरस्टैंड होगा। ये डेटा वैल्यू याद रखना बहुत जरूरी है, है ना। जैसे माइल्ड स्टील के लिए जो अल्टीमेट यील्ड स्ट्रेंथ होता है वो 250 होता है, अल्टीमेट स्ट्रेंथ जो होता है वो एफ ई, वो अल्टीमेट स्ट्रेंथ को हम एफ यू से रिप्रेजेंट करते हैं, 4110 या 400 मेगापास्कल। अब ये जो वेरिएशन आपको यहाँ थोड़ा सा भी देखने को मिल रहा है वो क्यों देखने को मिल रहा है, ये लोडिंग के ऊपर डिपेंड करते हुए और कभी-कभी इन्वायरमेंटल कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करते हुए ये अल्टीमेट स्ट्रेंथ में वो वेरिएशन देखने को मिल जाता है। ये कीवर्ड याद रखना बस, एग्जाम में हो सकता है लॉजिक पूछ ले कहीं से भी, अंदर आजकल बहुत अंदर जाते हैं एग्जाम में क्वेश्चन, तो लॉजिक ध्यान रखना कि अगर वो वेरिएशन आ भी रहा है इस रेंज में तो वो वेरिएशन क्यों आ रहा है। Sometimes depend on loading condition and environmental conditions. आगे Hysd, for Hysd steel yield strength देखो दो ग्रेड है, Fe four four one five and Fe five hundred, दो ग्रेड में yield Fe four one five and five hundred है ना, depend on carbon content, high carbon होता है ये, इसलिए अल्टीमेट स्ट्रेंथ जो होती है वो देखो फोर फोर एट्टी फाइव होती है फोर वन फाइव के लिए और फाइव एट्टी फाइव होती है फाइव हंड्रेड के लिए। तो मुझे ये बताओ अल्टीमेट स्ट्रेंथ और यील्ड में ज़्यादा डिफरेंस है क्या? नहीं, और डिफॉर्मेशंस भी कम है, है ना, इसलिए ये ब्रिटल होते हैं। लेकिन माइल्ड स्टील के केस में अल्टीमेट और यील्ड में डिफरेंस देखो, मतलब यील्ड और अल्टीमेट में डेढ़ सौ प्लस का डिफरेंस, 250 यील्ड और अल्टीमेट 400, 410, है ना, तो डेढ़ सौ प्लस का डिफरेंस हो गया। यहाँ पे देखो 100 का भी डिफरेंस नहीं मिल रहा आपको, समझे। इसलिए मैंने एक पॉइंट और लिखवाया था, design stress. Design stress of ductile material based on its yield strength, but design stress of brittle material based on its ultimate strength. ठीक है, ये डिजाइन की बातें हो गई, लेकिन एग्जाम में एग्जाम ओरिएंटेड चीजें ध्यान रखना। आगे हम लोग इन सब चीजों को पढ़ेंगे, अलग से भी लिखवाऊंगा नोट में फिर से। You can see in figure, वही फिगर जो Hysd का बनाया था, F U for Hysd is more और less same as yield strength, ज्यादा कुछ डिफरेंस इनमें है नहीं, बहुत करीब करीब है। इसलिए इनका डिजाइन जो होता है it is based on their ultimate strength, समझ गए। अब ये डेटा याद रखना, हो सकता है एग्जाम में कभी-कभी डायरेक्टली ये डेटा आपसे पूछ ले, पूछते हैं, है ना, एग्जाम में पूछ लेते हैं कभी-कभी ये डेटा आपको डायरेक्टली। यू बहुत सारी किताबें हैं, जैसे यूथ वगैरह की किताब देखोगे उसमें डिफरेंट स्टेट ए जे का, आई टी आई का, इधर उधर का सबका क्वेश्चन उसमें डाला होता है, बहुत छोटा से छोटा एग्जाम का भी, वो सब एग्जाम में यही सब क्वेश्चन पूछते हैं। तो हम पढ़ाई कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है ना कि एक ही बार केवल गेट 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 निकालना है, हमको सब चीजों को लेके चलना है कि हमारा गेट भी निकल जाए, ईएससी भी निकल जाए, एई भी निकल जाए, जेई भी निकल जाए, हमको उस हिसाब से सब्जेक्ट को पढ़नी है, समझ रहे हो बात को, है ना। तो मैं उस हिसाब से आपको कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, लिखते चलो और लिखेंगे अभी। वो लिख लिया, अब एक नोट बनाओ, नोट बना के ये लिखो। देखो आजकल ना इंडियन स्टैंडर्ड कोड के बारे में भी एग्जाम में सीधा सीधा पूछ लेते हैं, ठीक है। एई के एग्जामिनेशंस में कम चांसेस है, लेकिन अगर कल को चल के जेई का एग्जामिनेशंस में आप बैठे हो, जेई में भी एलिजिबिलिटी तो उतना नहीं रहता है, लेकिन फिर भी व्यापम हो गया, व्यापम जैसा एग्जामिनेशंस हो गया, कुछ बच्चे डिप्लोमा प्लस बीटेक दोनों किए होंगे, है ना, तो सभी के लिए हम पढ़ रहे हैं। तो एसएससी जेई तो बैठोगे बैठोगे वहां पूछ लेंगे, तो कोडबुक के नाम वगैरह भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो लिखिए, ये टेबल बना लीजिए as it is. Mild steel plain bar, देखो यहाँ पे plain bar non plane bar कहने का मतलब क्या है, जो प्लेन बार है, सरिया देखोगे ये सरिया है, इसके ऊपर कुछ नहीं होगा, लेकिन जो Hysd होगा ये सरिया है, इसके ऊपर रिब्स बने हुए रहते हैं, ऐसे ऐसे रिब्स बना हुआ रहता है। तो ये Hysd है, ठीक है। और ये जो बने हुए होते हैं ना इस तरह से, इसे हम कहते हैं रिब्स, आर आई बी एस। अब इनके कारण जब हम इसको आरसीसी में यूज करते हैं तो बॉन्डिंग में हेल्प करता है, समझ गए बात को, ठीक। और ये ऊपर वाला जो स्टील है वो है प्लेन स्टील, प्लेन बार। और जो माइल्ड स्टील्स होती है जनरली वो प्लेन बार की कैटेगरी में ही आते हैं आपके। तो mild steel plain bar, cold worked mild steel bar, hot rolled mild steel bar, ये मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है। These are the cold worked mild steel bar and hot rolled mild steel bar, these are the manufacturing process. ये केवल नाम नहीं, आप इसका पूरा कंसेप्ट भी पढ़ेंगे आगे चल के, मैं ही आपको बताऊंगा ये पूरा का पूरा प्रोसेस। लेकिन हाँ, रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट के अंदर, अभी ये Som का टॉपिक है, इसमें इसके अंदर चले गए तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाएगी, है ना। लेकिन जो जितना बता सकता हूँ, जितना मैक्सिमम टू मैक्सिमम अभी यहाँ पे वो हम डिस्कस करते हुए चल रहे हैं। तो एक्चुअली ये सब चीज मेरे को डिजाइन वाले पार्ट में बतानी थी, लेकिन फिर भी यहाँ बता दिया, या बिल्डिंग मटेरियल वाले पार्ट में, लेकिन यहाँ बता दिया ताकि याद रहेगा, है ना। ये याद रखना, ये इसके लिए जो कोड है वो है इंडियन स्टैंडर्ड 432 1966 पार्ट 1, सीधा पूछेंगे। इंडियन स्टैंडर्ड 1139 1966 पार्ट 2 सीधा पूछेंगे। फिर Hysd बार या डिफॉर्म Hysd बार या डिफॉर्म बार, या फिर इसको हम टॉर स्टील बोलते हैं। ये टॉर स्टील क्यों बोलते हैं? टॉर कंपनी था जिन्होंने Hysd स्टील पहले बनाना चालू किया, है ना, इसलिए उसको टॉर स्टील, जैसे अभी टाटा स्टील बोल देते हैं, समझ रहे हो, उसी तरह से वो टॉर स्टील। तो इसमें भी दो category, cold worked deformed bar, ये क्या होता है मैं बताऊंगा, समझाऊंगा, घबराने की जरूरत नहीं है। फिर हॉट रोल्ड डिफॉर्म्ड बार, इसमें ग्रेड वही F E four one five five hundred, इससे related code Indian standard 1786 1979, Indian standard 1139 1966 part 2। तो देखो हॉट रोल्ड का जो चल रहा है ना, हॉट रोल्ड का माइल्ड स्टील और Hysd दोनों के केस में 1139 1966 पार्ट 2 है हॉट रोल्ड के केस में, और कोल्ड वर्क डिफॉर्म्ड बार के केस में आपका कोड चेंज हो गया है, तो अकॉर्डिंगली आपको कोड ध्यान रखनी है। Hard drawn steel wire, hard drawn steel wire, wire mesh, ठीक है, ये इंडियन स्टैंडर्ड 1566 1967 कोड पूछेंगे। Rolled steel member, rolled steel member, फिर steel design of steel structure पढ़ेंगे, वहां हम देखेंगे I section होता है, टी सेक्शन होता है, एंगल सेक्शन होता है, ये सारा जो सेक्शन होता है ये रोल्ड स्टील सेक्शन होता है। मतलब फैक्ट्री में डायरेक्टली हम I section ही बनाते हैं, ठीक है, नहीं तो ऐसे होता है कि बिल्टअप सेक्शन एक होता है, जैसे प्लेट वगैरह को यूज करके हम आई सेक्शन बना लिए, एक प्लेट ऐसा, एक प्लेट ऐसा, एक प्लेट ऐसा, ये बिल्टअप हो गया, ठीक है। मतलब फिर यहाँ पे कनेक्शन हम प्रोवाइड कर देते हैं, कनेक्ट कर देते हैं, तो इस तरह से आई बनाते हैं। This is built up section, इसका भी डिजाइन करेंगे स्टील में। लेकिन जो हॉट रोल्ड सेक्शन होते हैं वो सीधा सीधा, मतलब सीधा सीधा आई सेक्शन आप बना रहे हो, एस सेक्शन सीधा बना रहे हो, समझ में आया बात, वो चीज। तो rolled steel member, angle section, T section, joist, देखो चैनल सेक्शन एक्सेट्रा, मतलब आपने सी सेक्शन बनाया तो सी सेक्शन सीधा बनाया है, आप रेक्टेंगुलर प्लेट वगैरह को यूज करके फिर उसमें कनेक्शन प्रोवाइड करके एंगल, एंगल वगैरह के माध्यम से आपने सी सेक्शन नहीं बनाया, बिल्टअप नहीं है, सीधा सी आपने बनाया। इसके लिए जो अपना कोड है याद रखना, इंडियन स्टैंडर्ड 226 1975, बहुत बार पूछा ये सब कोड, बाकी इसके लिए कोई कोड नहीं है तो ये याद रखने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये जो थर्मोमैकेनिकली ट्रीटेड बार है, टीएमटी बार, और ये corrosion resistance steel CRS bar, this are the latest steel जो कि यूज हो रहा है आज के टाइम पे, बेसिकली हम इन्हीं को यूज करते हैं, बाकी सब स्टील खत्म। माइल्ड स्टील का थोड़ा मोड़ा इस्तेमाल है कहीं कहीं, बाकी हम जो भी यूज करते हैं वो टीएमटी का यूज करते हैं, थर्मोमैकेनिकली ट्रीटेड बार, समझ गए बात को, या फिर कोरिजन रेजिस्टेंट स्टील। ओके, बहुत सारा लिखना हो गया, नहीं कोई बात नहीं यार, वीडियो को पॉज करके लिखिए, पढ़ना है ही, ठीक है। यही सब एग्जाम में पूछते हैं और यही सब चीज नहीं पढ़ते हैं, आपकी कॉपी पे नहीं होता है, इसलिए रिवीजन नहीं होता है, जिस कारण से एग्जाम में क्वेश्चन छूट जाते हैं। तो हमें तो पढ़ना है, है ना, हम नहीं चाहते कि तुम्हारे क्वेश्चन छूटे एग्जाम में, सिलेक्शन हो। चलो हो गया, आगे बात करते हैं। क्या आ गया, अच्छा लिखना है, बहुत लिखवाऊंगा अभी, ठीक है, बहुत सारा चीज लिखवाऊंगा बाबू। इसको लिखने से पहले रुक जाओ, अभी एक नोट लिखो, नोट कि कार्बन, देखो अभी तक आपने ये देखा कार्बन के बीच कार्बन का परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे तो आपने देखा डक्टिलिटी और स्ट्रेंथ पे किस तरह से इफेक्ट आता है, बेसिकली ये दो चीज आपने देखा। लेकिन और भी ऐसे फैक्टर्स, पैरामीटर्स हैं जिनके ऊपर इफेक्ट आता है due to change in percentage of carbon, तो वो कौन-कौन से हैं तो वो देख लेते हैं एक बार शॉर्ट एंड कंसाइज में। बाकी वो सारा फैक्टर का डेफिनेशंस भी हम लिखेंगे, वही सब, यही सब टॉपिक चल रहा है अपना, प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल, है ना। तो ये देखिए, तो परसेंटेज कार्बन, अगर आप स्टील में कार्बन की परसेंटेज जो एलॉय में मिक्स, मिक्स, मिक्सचर में कार्बन की परसेंटेज है उसको आप अल्टर करते हो स्टील बनाते वक्त, तो क्या कौन कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जिसपे इफेक्ट आते हैं? Ductility, brittleness, strength, hardness, toughness, weldability, ठीक है। मान लो परसेंटेज कार्बन आपने बढ़ा दिया, ज्यादा यूज किया, तो डक्टिलिटी क्या होगा, कम हो जाएगा, ब्रिटलनेस बढ़ जाएगा, स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, हार्डनेस बढ़ जाएगी, टफनेस डिक्रीज होगी, वेल्डेबिलिटी डिक्रीज होगी। इसलिए mild steel, low carbon steel में आप जितना अच्छा से वेल्डिंग कर सकते हैं, हाई कार्बन स्टील को आप उतना अच्छा से वेल्ड करके जोड़ नहीं सकते। समझ गए? टफनेस क्या है, हार्डनेस क्या है, इसका कैसे मेजरमेंट होता है, ये सब टॉपिक नेक्स्ट आने ही वाले हैं, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे इंडिविजुअली, उन सब टॉपिक को पढ़ेंगे। लेकिन एक नोट के फॉर्म में ये ध्यान रखना है, यहाँ से कुछ भी, कोई भी स्टेटमेंट का कॉम्बिनेशन बना के आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्लियर है? ये नोट आप लिखिए, उसके बाद ये लिखिए, ओके, ये उसके बाद ये लिखना चालू करो। कुछ कुछ चार तरह का स्टील के बारे में कुछ थ्योरी हम लिखवाएँगे, वो लिखिए। लो कार्बन स्टील, जैसे कि माइल्ड स्टील आपका लो कार्बन स्टील था, तो low carbon steel is an alloy of iron and carbon. The carbon content varies from what 0.05 to 0.15% for dead mild steel. इसको हम डेड माइल्ड स्टील बोलते हैं। लो कार्बन स्टील में भी दो कैटेगरी है, 0.05 टू 0.15% तक अगर कार्बन कंटेंट है उसको डेड माइल्ड स्टील कहते हैं, एंड 0.15 टू 0.3% अगर कार्बन कंटेंट है माइल्ड स्टील में, है ना, मतलब स्टील में, तो उसको नॉर्मल माइल्ड स्टील कहते हैं। The dead mild steel is very much ductile, वो बहुत ज्यादा डक्टाइल और सॉफ्ट होती है, and is used for making various component like sheet, strips, पट्टी, वायर, रॉड एक्सेट्रा। इन सबको बनाने में उसका यूज कर लेते हैं। The mild steel is soft and ductile. जो माइल्ड स्टील है, डेड माइल्ड स्टील वो हो गया, और जो माइल्ड स्टील है it is soft and ductile, it is used for making various structural sections. यहाँ से सेक्शन बनने लगते हैं, जैसे angle, channel, beam, rod, pin etcetera. Clear है बात लो कार्बन स्टील का, लिख लिया आपने। आगे medium carbon steel. For medium carbon steel, the carbon percentage varies from 0.3 to 0.8%. This steel have better strength and not very easy to shape as mild steel. Strength, strength ज़्यादा मिल रहा है लेकिन उतना डक्टिलिटी और सॉफ्टनेस उत-, इसका उतना ज़्यादा नहीं है माइल्ड स्टील जैसा कि आप इजीली इसको कोई भी शेप प्रोवाइड कर रहे हैं, समझ में आ रहा है। लेकिन माइल्ड स्टील को आप इजीली किसी ठोक ठोक के, पीट पीट के किसी भी अच्छे प्रॉपर शेप में आप डाल सकते हो, ढाल सकते हो, लेकिन इसको नहीं, है ना। Okay, the hardness is slightly higher and ductility is poor. Carbon percentage बढ़ रही है, हार्डनेस इंक्रीज होते चल रही है, टफनेस डिक्रीज होते चल रही है, ठीक है। The machine parts requiring strength like spring हो गया, ऑटो स्प्रिंग, स्प्रिंग्स को हाई टेंसाइल स्टील से भी बनाया जाता है जो रिक्वायर्ड होती है। Automobile parts, shaft, dies for forging etcetera are made from medium carbon steel. ये सब मशीनरी पार्ट्स, ठीक है, ये उसका एप्लीकेशन है, ये इसका यूज है। ध्यान रखना ये सब चीज कोई छोटा मोटा जेई के एग्जाम में सीधा सीधा पॉइंट उठा के पूछ लेंगे, कोई गारंटी नहीं है। आगे High carbon steel, the carbon percentage varies from 0.8 to 1.5%. A high percentage of carbon gives hardness and strength to metal. Hard, hard होती है, स्ट्रेंथ होती है। It is mainly used for tools like chisel, छेनी, हथौड़ा, dies, punches, broaches, reamers, drill, taps, etcetera. ये सब चीजें बनाने के लिए हम इनका यूज करते हैं, high tensile high carbon steel का। And the machine part like spring, देखो स्प्रिंग आ गया, फिर mandrels and a similar part requiring high strength and hardness. ऐसे चीजों को बनाने के लिए हम हाई कार्बन स्टील का यूज करते हैं। ये एग्जांपल्स ध्यान रखिएगा, जितना हो सकता है उतना ध्यान रखिएगा। नाम सब एग्जाम में कीवर्ड पूछ लेते हैं, नाम नाम पूछ लेंगे। और एक स्टील होता है हाई स्पीड स्टील, ठीक है, ये जानो भाई ये क्या होता है, high speed steel H S S. This is high alloy steel which can be used to cut metal. इसको यूज करके हम लोहे, वो बोलते हैं ना लोहे से लोहा को काटा जाता है, तो वही वो लोहा है जिसको यूज करके मेटल को कट करोगे, इसकी हार्डनेस एकदम चरम सीमा पर रहती है। तो हार्ड, कोई चीज हार्ड है मतलब क्या है, उसको कैसे क्या समझेंगे। जैसे ये मान लो बहुत हार्ड है, तो एक कांटी लो, क्या लोगे, कांटी, कांटी से स्क्रैच करने का कोशिश करो, अगर वो स्क्रैच नहीं हो रहा है मतलब ये चीज हार्ड है। अगर स्क्रैच हो रही है, ठीक है, और सरफेस पे साइन वगैरह दिख रहा है स्क्रैच का, तो कम हार्ड है, समझ गए। ये चीज होती है हार्डनेस, मतलब उसका मटेरियल को उधेड़ नहीं सकते तुम, स्ट्रेंथ उसकी काफी ज्यादा होती है। Use to cut metals at a cutting speed of 2 to 3 times that of high carbon steel. High carbon steel से ज्यादा बेटर है। The most commonly used HSS high speed steel has a composition called 1841, that is tungsten 18% high carbon steel में याद रखना इसका composition, chromium 4% and vanadium 1%, ठीक है, ये आपका हाई स्पीड स्टील है, है ना। The high speed steel is used for cutting tools in lathe, shaper, planers, milling, milling machines, drilling machines, broaching machines etcetera. As a cutting tool इसका बेसिकली यूज होता है। समझ गया बात को, ध्यान रहेगा। ये कंपोजिशन याद रखना, अठारह चार एक, टंगस्टन, क्रोमियम, वैंडियम, और जो कार्बन होता है, कार्बन लगभग आपका इसी के बराबर होती है, हाई कार्बन स्टील के बराबर ही, क्योंकि यहाँ कंपैरिजन हाई कार्बन स्टील से हम कंपेयर कर रहे हैं, लेकिन एलॉय में कुछ ये प्रोपोर्शंस भी रहते हैं जिस कारण से ये हाई, हाई स्पीड स्टील बन जाती है। क्लियर है, ध्यान रहेगा, ठीक।
अब देखिए इस टॉपिक को लिखना नहीं है, बस सुनना है, समझना है, क्योंकि इस टॉपिक को हम आपको आगे लिखवाएंगे आगे चल के, ठीक है। अभी लिखवाने का कोई मतलब नहीं बनेगा, ओके। हम आगे लिखवाएंगे चैप्टर नंबर, इसके बाद वाला चैप्टर जब हम कर रहे होंगे प्रिंसिपल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन, वहां पे जब हम आपको theory of failure of different types of material पढ़ा रहे होंगे, वहां पे आपको समझा रहे होंगे, ठीक है। जस्ट अभी चूंकि हम लोगों ने किया है, है ना, स्ट्रेस स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट, तो वहां पे मैंने फ्रैक्चर फ्रैक्चर बोल रखा है आपको, कप एंड कोन फेलियर बता रखा है, इसलिए दिखा रहा हूँ, फोटो छवि दिखा रहा हूँ बस, ठीक है। तो आपको बस सुननी है और ध्यान में रखनी है चीजें, लिखने का काम हम आगे करेंगे। कप एंड कोन फेलियर, इसको हम डक्टाइल फेलियर भी कहते हैं, मतलब इस तरह का फेलियर डक्टाइल मटेरियल के केस में ही हमेशा देखने को मिलेगा, हमेशा ऑलवेज। तो cup and cone failure is always ductile material, वो भी under specific condition. What is that specific condition? जब हम टेंशन टेस्ट कर रहे हैं, डक्टाइल मटेरियल के ऊपर टेंशन लोडिंग लगा रखे हैं, तब जाके इस तरह का फेलियर देखने को मिलेगा। क्या लॉजिक होता है इसके पीछे? देखिए दो तरह के मटेरियल आपके पास बेसिकली हैं, एक क्या है डक्टाइल मटेरियल डीएम, एक है ब्रिटल मटेरियल बीएम। देखो स्ट्रेंथ कैसा कैसा स्ट्रेंथ हम देखते हैं, तीन तरह का स्ट्रेंथ देखते हैं, tensile strength, compressive strength, shear strength, ठीक है। जो डक्टाइल मटेरियल होती है इसकी टेंशन एंड कंप्रेशन में स्ट्रेंथ लगभग इक्वल होती है, सेम होती है, अच्छी खासी होती है, लेकिन ये कमजोर होती है सीयर में, इसका सीयर स्ट्रेंथ अच्छा नहीं होता डक्टाइल मटेरियल के लिए। लेकिन जो ब्रिटल मटेरियल होती है इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ काफी अच्छी होती है, जैसे कंक्रीट, उसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ काफी अच्छा है क्योंकि अंदर वॉइड्स प्रेजेंट रहते हैं ब्रिटल मटेरियल के केस में, जिस कारण से वो कंप्रेसिव लोड को पहले से झेल सकते हैं, लेकिन वो जो वॉइड वगैरह प्रेजेंट हो रहे हैं, प्रेजेंट है ब्रिटल मटेरियल ब्रिटल मटेरियल के अंदर, उस कारण से जब आप टेंसाइल लोडिंग लगाते हो तो टेंशन को झेल नहीं पाता। समझ में आ रहा है? तो ब्रिटल मटेरियल का कंप्रेसिव लोड कैरिंग कैपेसिटी काफी अच्छा, टेंसाइल लोड कैरिंग कैपेसिटी बहुत कम, और इन दोनों के बीच में कहीं पर सीयर स्ट्रेंथ इसका लाई करता है। ये चीजें सब लिखवाऊंगा आगे चल के, अभी कुछ नहीं करना है क्योंकि हर एक तरह के डिफरेंट टाइप ऑफ लोडिंग पे for different type of material failure pattern अलग होती है, है ना। तो ये थ्योरी ऑफ फेलियर वाले टॉपिक में ही समझ में आएगा, यहां समझ में नहीं आएगा। यहां जस्ट वो पॉइंट थी, बात हम कर रहे थे स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व की, इसलिए मैं यहाँ पे लिखवा रहा हूं। तो देखो यार, जैसे हमें हमने माइल्ड स्टील डक्टाइल मटेरियल है, उस पर हमने टेंसाइल लोडिंग लगाया, तो टेंसाइल लोडिंग लगाया तो याद करो अल्टीमेट पॉइंट, अल्टीमेट पॉइंट के बाद नेकिंग चालू हो जाती है, ठीक है। नेकिंग चाल, चालू हो रही है मतलब क्रॉस सेक्शन एरिया उसका पतला होते चलता है, होते चलता है, होते चलता है। कितना पतला होता है, जो ओरिजिनल क्रॉस सेक्शन एरिया होता है ना, उसका 50% तक वो क्रॉस सेक्शन एरिया रिड्यूस हो जाता है, फिर जाके वो ब्रेक कर जाती है इस तरह से। तो देखो मशीन के अंदर ये घाव है, जल गया है साइलेंसर से, टेंशन नहीं लेना, हम है कर रहे हैं। मशीन के अंदर देखो स्टील है, मशीन के अंदर ऐसे इलोंगेशन आप प्रोवाइड कर रहे हो तो ये वाला हिस्सा ऊपर है अप, ये वाला हिस्सा डाउन है, तो ये आपका कोन बन रहा है यहाँ पे देखो कोन और ये कप, ऊपर वाले हिस्से में कप बनता है, नी-, नीचे वाले हिस्से में कोन बनता है। और ये जो फेलियर हो रही है ना, this failure is due to shear, ठीक है। डक्टाइल मटेरियल के ऊपर जब हम टेंशन लोड लगा रहे हैं तो जो मेंबर की फेलियर होती है, ये फेलियर शियर में हो रही है, ये फेलियर टेंशन के कारण नहीं हो रही। उसका टेंसाइल लोड कैरिंग कैपेसिटी तो बहुत अच्छा है साहब, लेकिन जो रप्चर हो रहा है, जो फेलियर हो रहा है, it is basically shear failure, है ना। इसलिए ये 45 के 45 डिग्री एंगल पे ये फेल कर जाती है। 45 डिग्री एंगल कहने का मतलब है ये जो एंगल आप देख रहे हो, this particular angle, this is your 45 degree, ठीक है। ये, ये 45 डिग्री पे रप्चर हो जाता है, तो ऊपर वो क-, कप बनती है और नीचे ये बनता है कोन, तो ये आपका कप एंड कोन फेलियर। तो ये शियर फेलियर होता है एक तरह का, फेल्ड ड्यू टू शियर। यही चीज डक्टाइल मटेरियल के ऊपर अगर हम कंप्रेसिव लोड लगाएँगे तो उसका फेलियर पैटर्न अलग होगा। सेम टाइम ब्रिटल मटेरियल जैसे Hysd स्टील है, उस पर आप टेंशन लोड लगाओगे तो वो टेंशन में फेल करेगा, शियर में नहीं, क्योंकि उसका टेंसाइल लोड कैरिंग कैपेसिटी कम है। समझ में आ रहा है? और वही ब्रिटल मटेरियल पे कंप्रेशन लगाओगे तो वो कंप्रेशन में फेल नहीं करेगा, वो शियर में फेल कर जाएगा, क्योंकि उसका शियर लोड कैरिंग कैपेसिटी कम है फिर, क्योंकि कंप्रेसिव लोड कैरिंग कैपेसिटी तो बहुत ज्यादा है। तो अलग-अलग केसेस में अलग-अलग फेलियर होता है, है ना। तो वो हम देखेंगे चैप्टर नंबर 2 में। अभी बात आ गई थी ऐसे तो एक जस्ट थोड़ा सा समझाने के लिए बता दिया हूँ, ये टॉपिक को और डिटेल वे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आगे बढ़ चलते हैं। लेकिन ये याद रखना, ये डक्टाइल मटेरियल के केस में है। डक्टाइल मटेरियल के केस में जैसे माइल्ड स्टील है ना, और उसमें आप टेंशन टेस्ट टीटी कर रहे हैं, टेंशन टेस्ट कर रहे हैं, तब जाके ये कप एंड कोन फेलियर होगा। स्ट्रेस स्ट्रेन जो डायग्राम था उसमें पॉइंट एफ के करस्पॉन्डिंग का ये फिगर है, और जो क्रॉस सेक्शन एरिया रिड्यूस हुआ है it is reduced up to 50%। ये सारा कीवर्ड पूछा जा सकता है एग्जाम, है ना। कुछ ना कुछ लिख लो यार थोड़ा सा, ओके, जो स्टेटमेंट बना के ऐसे cup and cone failure heading डाल दीजिए और ये डायग्राम बना लो, ये एंगल दिखा दो 45 डिग्री, बाकी उधर भी डायग्राम बनाएँगे। बाकी अगर ध्यान रखना है तो ध्यान रख लो। ये ओरिजिनल वाला डायग्राम है, देखो।
ये कप बन गया, दिस इज योर कोन। तो इसी का जो सर्फ, मतलब ये सरफेस ऐसा था लेकिन जो फेल हुआ ऐसा, तो यही एंगल अब 45 डिग्री, 45 के डिग्री के एंगल पे वो रप्चर हो जाती है, है ना। तो यही चीज है। तो ये डक्टाइल मटेरियल है, इसलिए देखो धीरे धीरे तुम टेंशन अप्लाई कर रहे हो, मटेरियल घिंच रही है, घिंच रही है, घिंच रही है, पतला होते चल रही है, होते चल रही है, होते चल रही है, है ना। अचानक से फिर रप्चर होगा, सीयर में फेल हो जाता है। तो ऊपर गड्ढा रह गया, नीचे मटेरियल रह गया आपका, ऊपर कप बन गया, नीचे वो कोन बन जाता है, ये चीज। तो ऊपर को, ऊपर कप नीचे कोन, ये भी ध्यान रखना, हो सकता है एग्जाम में कहीं पूछ ले, फैक्ट है, ठीक है, ऐसा ही होता है हमेशा। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से। ये टॉपिक लिखना है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ डायग्राम्स यहाँ पे आपको बना के दिखाऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट बात पॉइंट भी समझाऊंगा जो कि एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछे जाते हैं। देखिएगा, टॉपिक का हेडिंग डालिए स्ट्रेस स्ट्रेन। तो यहाँ पे ये देखो, मैं एक्सिस बना रहा हूं ऐसा, this is your stress axis, sigma axis, this is your strain axis, epsilon axis, ठीक है। हम माइल्ड स्टील को रेफरेंस लेते हुए चलेंगे, तो माइल्ड स्टील का पहले बनाते हैं। ये ओरिजिन पॉइंट सभी का ओ पॉइंट, मैं पहले माइल्ड स्टील का बना देता हूं। देखो माइल्ड स्टील का ऐसा कुछ चलता है, यूं लीनियर गया, प्रोपोर्शनल लिमिट अचीव हुई, लेट सपोज अभी और थोड़ा ऊपर ले लेते हैं, ये प्रोपोर्शनल लिमिट आया, फिर इलास्टिक लिमिट आया, फिर upper yield plateau, lower yield plateau, sorry upper yield point, lower yield point, फिर ये प्लास्टिक पॉइंट से यील्ड प्लेट्यू, फिर स्ट्रेन हार्डनिंग, अल्टीमेट पॉइंट, ठीक है, फिर नेकिंग चालू हुआ, फिर फ्रैक्चर हो गया एफ। नाउ ये फ्रैक्चर पॉइंट के करस्पॉन्डिंग आप ऐसे एक वर्टिकल लाइन नीचे ड्रॉप करोगे, जो स्ट्रेन आपको देखने को मिलेगा स्ट्रेन एक्सिस पे, this is your fracture strain. Mild steel के केस में कितना वैल्यू होता है उसका, लगभग 25% होता है, याद है, ठीक है। ये पॉइंट फ्रैक्चर। तो जितना भी stress strain, stress strain profile मैं यहाँ पे प्लॉट करूंगा, सभी के केस में उसका जो एंडिंग पे जो स्ट्रेन आप नीचे देखोगे वो फ्रैक्चर स्ट्रेन है उसका, है ना। चलिए तो डिफरेंट मटेरियल का मैं प्लॉट करके दिखाता हूँ। सबसे पहला देखो रबड़ का, रबड़ का लगभग सोया हुआ रहता है, स्ट्रेन एक्सिस के अलोंग ही रहती है लगभग, ऐसा इस तरह का कुछ बिहेवियर रबड़ के केस में आपको देखने को मिलता है, ऐसा। एक मिनट, ठीक है, चलो ठीक है, ये रबड़ के लिए रबड़ का लगभग सोया हुआ रहता है। फिर ये देखना, एक मिनट, ये आपका कंक्रीट के लिए, फिर ये आपका कॉर्क के लिए, सी ओ आर के कॉर्क, फिर ये लकड़ी का, फिर अब देखना अलग कलर से बना रहा हूं, ऐसा कुछ रहता है कास्ट आयरन का, फिर और एक अलग कलर से बना रहा हूं पिंक, ऐसा कुछ होता है एल्यूमिनियम का। अब देखना और एक कलर से बना रहा हूं, कौन सा कलर ले लूं, फिर से मैं ले लेता हूं ब्लैक कलर ले लेता हूं, ब्लैक से बना रहा हूं। अब बना रहा हूं हाई कार्बन स्टील का, वो देखना उसका जो स्लोप है ये लगभग माइल्ड स्टील का जो स्लोप था है ना उसके साथ चल चलेगा, और इस तरह से कुछ आपको स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देखने को मिलेगा हाई कार्बन स्टील का। This is for high carbon steel, ठीक है, हाई कार्बन स्टील। ये है डिफरेंट मटेरियल का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व, तो ये ध्यान रखिएगा। एग्जाम में चार पांच कर्व दे देंगे और ऑप्शंस दे देंगे कि किसका क्या है, अरेंज करो, ठीक है। तो ये डायग्राम पहले अच्छे से बनाओ। अब सुनो बात, ये रबड़ वाले केस में देखो, देखो यार माइल्ड स्टील का जो फ्रैक्चर स्ट्रेन है, रबड़ का भी फ्रैक्चर स्ट्रेन काफी ज्यादा है। ये रबड़ के केस का फ्रैक्चर स्ट्रेन है, फ्रैक्चर स्ट्रेन है ना, और डिफरेंट मटेरियल के कंपैरिजन में रबड़ का फ्रैक्चर स्ट्रेन कहीं ना कहीं ज्यादा है। तो फ्रैक्चर स्ट्रेन ज्यादा है, बट होता क्या है ना इसमें, तो ये फ्रैक्चर पॉइंट एफ है मान लो, और यहां पर कहीं पर इसकी इलास्टिक पॉइंट भी रहती है, ये इलास्टिक पॉइंट, ये मान लो इलास्टिक पॉइंट है इसका ए। तो बात क्या होता है, यहां तो मैंने इस तरह से दिखा दिया है, एक मिनट रुक जाओ, रबड़ का थोड़ा सा चेंज करते हैं यार, ओके एक मिनट, वो सोया हुआ ही रहेगा लेकिन थोड़ा सा इसका चेंज करते हैं ऐसा, ठीक है। नाउ ऐसा, तो यहां पर कहीं पर इसका इलास्टिक पॉइंट है ए, और ये इसका फ्रैक्चर पॉइंट, ठीक है, एफ। तो इलास्टिक पॉइंट और फ्रैक्चर पॉइंट के बीच में डिफॉर्मेशंस काफी कम है रबड़ के केस में, दिस डिफॉर्मेशन इज लेस, Deformation is less रबड़ के केस में। इसलिए मैंने बोला था रबड़ आपका ब्रिटल मटेरियल होता है, ठीक है। अब देखो अगर इलास्टिक, इलास्टिसिटी अगर मैं कंपेयर करूं कि रबड़ और माइल्ड स्टील में कौन ज्यादा इलास्टिक है, तो आप बोलोगे ऑब्वियसली माइल्ड स्टील ज्यादा इलास्टिक है। क्यों? अरे यार इलास्टिक लिमिट उसकी हाई है ना। Elasticity Young's modulus of elasticity से रिप्रेजेंट होती है। आप ऐसा समझिए जिस भी मटेरियल का ई एस ज्यादा होगा, ठीक है, अगर तो उसकी इलास्टिसिटी भी ज्यादा होगी अगर आप कंपेयर करोगे, ठीक है। एक कंपैरिजन का आइडिया दे रहा हूं, एक बेसिक जनरल जनरलाइज्ड आइडिया, बाकी इसमें और भी बहुत सारे कंसेप्ट हैं जो कि हम डिस्कस करेंगे, लेकिन ऐसे कोई जनरल अगर पूछ दे डिफरेंट मटेरियल में कंपेयर करके बताओ किसका इलास्टिसिटी ज्यादा होगा, वुड का, कॉर्क का, कंक्रीट का, रबड़ का, ऐसे में, तो ऐसे में आप बोलोगे ऑब्वियस सी बात है कि ई एस जिसका ज्यादा होगा, यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जिसका ज्यादा होगा, उसका इलास्टिसिटी ज्यादा होगा। समझ में आ रहा है बात? ये चीज को आप ध्यान रखना। पहला तो एक बात ये, ये लिखने लिखवा दूंगा, अलग पॉइंट लिखवा दूंगा, जब थ्योरी इसका लिखवाऊंगा तो उसमें लिखवा दूंगा जो जो बात अभी बोल रहा हूँ। तो इसमें चूंकि इलास्टिक लिमिट और फ्रैक्चर के, फ्रैक्चर के, फ्रैक्चर स्ट्रेन के करस्पॉन्डिंग जो टोटल स्ट्रेन है वो बहुत कम है, मतलब प्लास्टिक स्ट्रेन की वैल्यू कम है। ये स्ट्रेन कौन सा है? Plastic strain, this is your plastic strain. तो जिसमें प्लास्टिक स्ट्रेन कम होती है वो ब्रिटल मटेरियल हो गया। तो rubber is your brittle material plus mild steel और रबड़ के बीच में आप इलास्टिसिटी कंपेयर करोगे तो आप बोलोगे mild steel, mild steel is your more elastic than rubber. समझ में आ रहा बात? ठीक है, तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। प्लस एक चीज और देखो यार, यहाँ पे ये जो स्ट्रेस स्ट्रेन प्रोफाइल है सभी के केस में कुछ ना कुछ लीनियर पोर्शन है, इनिशियल लीनियर पोर्शन है। मतलब जैसे रबड़ के केस में बात करूं तो थोड़ा कुछ ना कुछ भले ही कम हो लेकिन थोड़ा सा लीनियर पोर्शन है। कंक्रीट के केस में भले ही कम हो लेकिन थोड़ा सा लीनियर पोर्शन जरूर है। उसके बाद वो कर्व हो रही है वो अलग चीज है, लेकिन इनिशियल लीनियर पोर्शन आपको हर एक स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में देखने को मिलेगा। तो जो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, बेसिकली हम कहां से स्लोप उसका मेजर कर रहे हैं, हम यहां से एक्स एक्सिस, स्ट्रेन एक्सिस से उसका हम स्लोप मेजर कर रहे हैं, इनिशियल पोर्शन का, इनिशियल स्ट्रेट लाइन का। ये देखना, ध्यान देना, यहां से हम मेजर कर रहे हैं, इसको हम कह रहे हैं ई एस, ठीक है, समझ में आ रहा है, इसको हम कह रहे हैं ई एस। तो मुझे दो चीज बताओ, एक तो ये, ठीक है, और एक ग्राफ है ऐसा, और एक इनिशियल लीनियर पोर्शन है ऐसा। मैं दो यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दिखा सकता हूं, एक इसका एक इसका। ये वाला मैं कह रहा हूं, इसका मान लो ई वन है रुको क्लियर थोड़ा करते हैं, इसको एक नोट में समझ लेना आप, है ना, इसको एक नोट में अलग से लिख लेना। ये सब, यही सब बेसिक है, यही सब ऑब्जर्वेशन है, कोई बात नहीं, हम कंटिन्यू करते हैं। लाइन चली गई चली गई। देखो दो मटेरियल के बीच में कंपेयर, कंपैरिजन कर रहा हूँ, एक ऐसा कोई कर्व है, कर्व है किसी मटेरियल का, एक ऐसा है, ठीक है। इसका है मान लो ई वन और इसका है मान लो ई टू, तो किसका यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी ज्यादा, E two is greater than E one की नहीं, हम्म, E two is greater than E one. तो यहाँ पर देखिए एल्यूमिनियम और कास्ट आयरन में कंपेयर करो, और जिसका यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ज्यादा होगा वो उसके ऊपर होगा, वो वाला कर्व उसके ऊपर है, है ना। जैसे ई वन जिस कर्व का स्लोप है उसके ऊपर ई टू वाला है, तो यहाँ पर कास्ट आयरन को नीचे दिखाया हूं, एल्यूमिनियम को उसके ऊपर दिखाया हूं। इसका मतलब Young's modulus of elasticity of aluminium will be greater than Young's modulus of elasticity of cast iron, है ना। तो ये लॉजिक भी ध्यान रखना। तो इनके वैल्यूज, एक्चुअल वैल्यूज क्या होते हैं, एग्जाम में कभी-कभी ये डेटा भी पूछ लेता है कि इनके एक्चुअल वैल्यूज क्या होते हैं। तो देखो मैं कंपैरिजन एक बताता हूँ, कहाँ पे बताऊँ, नेक्स्ट पेज में एक नोट बना, ये डायग्राम बना लिया है ना, तो देखो एक नोट बना के लिखो नेक्स्ट पेज में। देखो Young's modulus of elasticity mild steel का या लगभग सभी स्टील का, है ना, approximately equal to all steel is equal to what, ये एजम्पशंस लिया जाता है लेकिन जनरली होती नहीं है, लेकिन एजम्पशंस लिया जाता है two into ten to the power five, ठीक है, two into ten to the power five, ten to the power five newton per M M square, generally ये हम लेके चलते हैं। कहीं कहीं पर आपको आ, ये देखने को मिलेगा two point one into ten to the power five भी देखने को मिलेगा, ठीक है, ओके। और कहीं कहीं पर टू इंटू, लेकिन जो स्टैंडर्ड एजम्पशंस लिया गया है वो two into ten to the power five newton per M M square, है ना, कहीं कहीं पर आपको इतना भी देखने को मिलेगा, ओके। अब देखिए ई ऑफ एल्यूमिनियम जो होता है it is approximately equal to one by two to one by three of E steel, ठीक है। Young's modulus of elasticity of cast iron जो होती है वो होती है लगभग one by three of E steel, याद रखना। Young's modulus of elasticity of concrete जो होती है क्योंकि आरसीसी भी हम यूज करने वाले हैं, तो वो लगभग वन बाई टेन, वो बहुत ही कम, one by ten to one by twenty of E steel के रेंज में रहती है, ठीक है। और तो और हम वहां पढ़ेंगे कि ये डिपेंड करता है on what, grade of concrete, grade of concrete के ऊपर भी डिपेंड करता है, depend on grade of concrete. वहां पे एक फॉर्मूला भी है अपने पास, 5000 root under F C K one plus theta C, इसको यूज करके हम निकालते हैं Young's modulus of elasticity of concrete. हमारे पास ये फॉर्मूला भी आता है। तो ये आप इस फॉर्मूले में देख पा रहे हैं कि Young's modulus of elasticity of concrete जो है ये ग्रेड ऑफ स्टील के ऊपर, सॉरी ग्रेड ऑफ कंक्रीट के ऊपर डिपेंड कर रहा है। एफसीके क्या है? Here FCK is characteristic compressive strength of concrete. FCK को हम बोलते हैं characteristics compressive strength of concrete. क्या होती है वही देखेंगे। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट, अरे बड़ा सिंपल सा चीज होती है यार। हम क्यूब बनाते हैं 150 mm का साइज का एक क्यूब बनाते हैं, इस क्यूब के ऊपर कंप्रेसिव लोड अप्लाई करके टेस्टिंग करते हैं, ठीक है। कितने दिन बाद? 28 डेज के बाद। फिर वो जितना लोड कैरी कर पा रहा है वही लोड हो जाता है इसका कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। हम डिस्कस करेंगे, इसका डेफिनेशन लिखवाएंगे फिर और अच्छे से समझाएंगे। तो ये है आपका, मतलब 28 दिनों के बाद निकाला जाता है कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक है। तो ये यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी वगैरह है आपका डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल का। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, अगर आप कंपेयर करोगे between, uh, aluminium and cast iron, तो एल्यूमिनियम का ज्यादा होता है कास्ट आयरन के रेस्पेक्ट में, इसलिए यहाँ पे स्लोप देखो, इस कर्व में एल्यूमिनियम का कर्व ऊपर है और कास्ट आयरन का नीचे है। समझ में आ रहा है बात? ठीक है, चीजें पकड़ में रहेंगे, ठीक है। तो ये एक नोट बना के अच्छे से लिख लो डिफरेंट मटेरियल का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व। अब कुछ थ्योरी लिखवाता हूँ, ये दो सेंटेंस नोट बना के लिखिए। उसके बाद for brittle material there is very small और नो प्लास्टिक स्ट्रेन, जो कि आप जानते हैं, यहाँ पर भी लिख दिया एक बार, ठीक है। इलास्टिक रबर हो गया, जैसे ब्रिटल मटेरियल हो गया आपका, हाई टेंशन स्टील हो गया एक्सेट्रा, ये सब ब्रिटल मटेरियल है। नेक्स्ट पॉइंट ये भी लिखिए, एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ चुका है। Mild steel is more elastic than rubber, ठीक है। माइल्ड स्टील की इलास्टिसिटी ऑब्वियसली रबर से ज्यादा है, है ना, क्योंकि जो इलास्टिसिटी प्रॉपर्टी होती है it is represented by the modulus of elasticity of material. कहीं ना कहीं इसके अंदर बहुत सारा कॉन्सेप्ट है, अभी इस इलास्टिसिटी कॉन्सेप्ट को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। Elasticity, plasticity, creep, toughness, hardness, सब चीजों को एक्सप्लेन करूंगा, एक एक करके पढ़ेंगे। ये सब टॉपिक हमको पढ़ना है। एक जनरलाइज्ड ओवरव्यू आपको दे रहा हूं, ठीक है, कि mild steel is more elastic than rubber, elasticity is represented by modulus of elasticity of material. समझ गए? ये दो थ्योरी नोट पॉइंट लिख लीजिए, बाकी ये तो आपने लिख ही लिया है, है ना, इसको नोट में डाल ही दिया है, ये हेडिंग डाल के ये डायग्राम बना ही लिया है। ओके, तो ये आपका कंप्लीट। अब चलिए एक कॉन्सेप्ट फिर उठाते हैं, कंसेप्ट पे कंसेप्ट, कंसेप्ट पे कंसेप्ट चलता रहेगा। देखो अब जो कंसेप्ट उठा रहा हूं, different types of stress strain behaviour. तो हेडिंग डालिए, टॉपिक का नाम डालिए, different type of stress strain behaviour of material, ठीक है, ऑफ मटेरियल। ये टॉपिक अलग है। अभी हमने जो टॉपिक देखा वो देखा stress strain curve for different material, ये हम देख रहे हैं different type of stress strain behaviour of material, ठीक है। पहला ये डायग्राम पूछ लेते हैं, linear elastic, linear elastic, linear elastic मतलब अप टू इलास्टिक लिमिट जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व होगा वो एकदम लीनियर होगा, ठीक है। This is your sigma stress, this is your strain axis epsilon. तो अप टू इलास्टिक लिमिट जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है वो एकदम लीनियर है, है ना। दिस इज स्ट्रेट लाइन, एकदम लीनियर लाइन, लीनियर लाइन। इसमें ये समझ लो ऐसा कि यहां पर अंतिम पे इलास्टिक लिमिट है, बाकी जो प्रोपोर्शनल लिमिट है उसके नीचे कहीं पर है। सब इलास्टिक और प्रोपोर्शनल लिमिट के बीच में भी स्ट्रेट लाइन है। This is your proportional limit, proportional limit, समझ रहे हो बात को, ठीक है। This is your linear elastic behaviour. दूसरा डायग्राम बना लीजिए, एकदम लीनियर लाइन, स्ट्रेट लाइन। दूसरा बिहेवियर जो होता है वो होता है non linear elastic, non linear elastic. Non linear elastic का क्या बिहेवियर रहा होगा फिर, देखो यार एक minute, up to proportional limit तो लीनियर होगा ही होगा, up to proportional limit linear होगा, लेकिन प्रोपोर्शनल लिमिट से इलास्टिक लिमिट के बीच में कर्व हो सकता है, है ना। यहां मान लो प्रोपोर्शनल लिमिट है, प्रोपोर्शनल लिमिट, फिर प्रोपोर्शनल लिमिट से इलास्टिक लिमिट के बीच में लिमिट के बीच में कर्व है। इस तरह का जो मटेरियल होता है, ये मटेरियल इलास्टिक तो है लेकिन नॉन लीनियर इलास्टिक है ना। इस तरह के मटेरियल के मटेरियल का भी इस तरह से भी बिहेवियर होता है मटेरियल का। तो जो हुक्स लॉ है वो प्रोपोर्शनल लिमिट तक ही अप्लाइड होगा, इलास्टिक लिमिट तक नहीं। क्लियर है? ठीक है, Hooke's law is applied up to proportional limit only, not up to elastic limit. और इस तरह का मटेरियल जनरली हुक्स लॉ को ओबे भी नहीं करता है ना। Hooke's law is valid for linear elastic material. Next, तीसरा ध्यान रखना भाई, वो सब जो भी बात कर रहा हूं ना ये सब एग्जाम में पूछते हैं। Hooke's law is valid for what? Linear elastic material. Generally non linear elastic material do not obey Hooke's law, but up to proportional limit हम अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है स्टेटमेंट? आगे कंफ्यूज होने का नहीं। तीसरा, इसको हम बोलते हैं इलास्टोप्लास्टिक बिहेवियर। इलास्टोप्लास्टिक बिहेवियर या फिर इलास्टिक प्लास्टिक बिहेवियर है ना, या फिर विस्कोप्लास्टिक बिहेवियर। ये जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है जो अभी बनाऊंगा, ये हम प्लास्टिक एनालिसिस जब हम करेंगे वहां पे हम एज्यूम करते हैं कि जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है स्टील का वो इलास्टोप्लास्टिक है या विस्कोप्लास्टिक है। स्ट्रेस स्ट्रेन, ठीक है, इस तरह से कुछ ये कर्व बनती है, एकदम linear straight line up to elastic limit, फिर ये यील्ड प्लेट्यू है ना। दिस इज योर इलास्टोप्लास्टिक या विस्कोप्लास्टिक बिहेवियर। इस तरह से अगर स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है तो इसको इलास्टोप्लास्टिक या विस्कोप्लास्टिक बिहेवियर हम कहते हैं। क्लियर है? ओके, नाउ चौथा यहीं पे बगल में लिखता हूं, परफेक्टली प्लास्टिक। अच्छा, ये इलास्टोप्लास्टिक हो गया, आ, तो हाँ चलो ये परफेक्टली प्लास्टिक लिख लो, perfectly plastic, perfectly plastic behaviour. Perfectly plastic में ऐसा होता है कुछ, ये स्ट्रेस एक्सिस सिग्मा, ये स्ट्रेन एक्सिस, और जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व होगा वो एक यील्ड प्लेट्यू होगा खाली, है ना। अगर इस तरह से कर्व है that is curve for perfectly plastic material. आगे बात करते हैं, परफेक्टली प्लास्टिक का बात हो रहा है, है ना। इलास्टोप्लास्टिक विथ स्ट्रेन हार्डनिंग कितना तक हो गया? चार हो गया क्या? हाँ चार हो गया। पांचवा elastoplastic, elastoplastic with strain hardening.
इसका डायग्राम कैसा बनेगा? इसका डायग्राम ऐसा बनेगा, देखिए ये, ये स्ट्रेस स्ट्रेन एक्सिस दिखा दिया, सिग्मा अप्स लाइन, ये स्ट्रेट लाइन, ठीक है, फिर स्ट्रेन हार्डनिंग जोन में ऐसा, ओके, ऐसा, यहाँ पे एक किंक देखने को मिलेगा, इसके बाद ऐसा। This, this type of graph will be, will be for elastoplastic with strain hardening. Now ideal rigid, छठा यहीं पे बगल में बना रहा हूं, ideal rigid, ideal rigid, rigid body मतलब किसी भी तरह का डिफॉर्मेशन नहीं होना चाहिए, आप लोड जितना भी लगा दो वो ले लेगा, मतलब ये स्ट्रेस स्ट्रेन, ठीक है, this is your stress, this is your strain profile, तो डिफॉर्मेशन होगा ही नहीं, तो स्ट्रेन एक्सिस में कुछ दिखेगा नहीं, तो आइडियल रिजिड मतलब केवल ये, केवल आपको स्ट्रेस उसमें दिखेगी, है ना, ये केवल स्ट्रेस दिखेगा, no strain. This is your ideal rigid diagram for ideal rigid. Sigma ये छह नहीं है, सिग्मा है, सिग्मा मतलब स्ट्रेस, ठीक है। नाउ और एक बिहेवियर होता है सातवां, जिसको हम बोलते हैं आइडियल फ्लूइड। आइडियल फ्लूइड जैसे ideal rigid with no deformation, stress जितना लगा दो, ideal fluid without any stress deformation होता चलेगा। <laughs> यही उल्टा है, लेकिन आइडियल वाली चीज कभी रियलिटी में एग्जिस्ट करती नहीं है, तो आइडियल रिजिड बॉडी होता नहीं है, आइडियल फ्लूइड होती नहीं है प्रैक्टिकली, ठीक है। ये बस थियोरिटिकली चीज है समझने के लिए, स्टडी करने के लिए। तो आइडियल फ्लूइड में क्या, केवल आपको डिफॉर्मेशन देखने को मिलेगा, ये समझे। स्ट्रेन एक्सिस के अलोंग एरो दिखा देगा और आइडियल रिजिड में स्ट्रेस एक्सिस के अलोंग एरो दिखा देगा। तो ये सारे डिफरेंट टाइप ऑफ ग्राफ अपने बनते हैं बाबू, याद रहेगा। ये एग्जाम में पूछता है, है ना, कि कौन सा ग्राफ के करस्पॉन्डिंग क्या बिहेवियर का नाम क्या है, आइडियल रिजिड के लिए क्या पॉसिबल ग्राफ होगा, आइडियल फ्लूइड के लिए क्या पॉसिबल ग्राफ होगा, इलास्टोप्लास्टिक विद स्ट्रेन हार्डनिंग के लिए ग्राफ क्या बनता है, इलास्टोप्लास्टिक बिहेवियर के लिए क्या ग्राफ बनता है, है ना, परफेक्टली प्लास्टिक मटेरियल का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व कैसा होता है, पूछ, पूछेंगे ये सारे डायग्राम, है ना। नॉन लीनियर इलास्टिक मटेरियल का स्ट्रेस, ये नॉन लीनियर है, non linear, this is your linear, ये पोर्शन लीनियर है यहाँ तक, प्रोपोर्शनल लिमिट तक, है ना, ये तो ये पूछेंगे एग्जाम्स में। क्लियर है ये टॉपिक? चलिए, तो मोटा मोटी बहुत सारा टॉपिक अभी हमने क्लियर किया। चलो एक टॉपिक और कराते हैं, हम वीडियो पे आ जाते हैं। अब ये टॉपिक का हेडिंग डालिए, relation between engineering and actual और ट्रू स्ट्रेस स्ट्रेन, ठीक है। ये है क्या, चलो मैं ये तीन वर्ड को पहले आपको समझाता हूं। ओके।
तो यहाँ पे मैंने तीनों वर्ड को लिखा, stress, engineering stress, actual stress. या एक डेरिवेशन अभी हम करेंगे, काफी इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, एग्जाम में वहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, सब कुछ ठीक है। कन्वेंशनल भी पूछ सकता है, ऑब्जेक्टिव भी पूछ सकता है, बहुत तरह के ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं। तो देखो अभी तक जो हम स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में देखते आ रहे थे उसमें ये देखे कि टेंशन टेस्ट कर रहे हैं, है ना, कोई एक स्पेसिमेन कंसिडर करते थे बाबू, ये स्पेसिमेन हमने कंसिडर किया, इस स्पेसिमेन का लेट्स सपोज ओरिजिनल लेंथ है एल नॉट, ठीक है। तो before applying any load, before applying any load इसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो क्या होगा, वो कुछ होगा जिसको हम बोलते हैं original cross section area A naught, ठीक है, ओरिजिनल क्रॉस सेक्शन एरिया। अब जो लोडिंग है आप दो अलग-अलग तरीके से इस पे लोड अप्लाई कर सकते हो, जैसे हम टेंशन अप्लाई कर सकते हैं पी टेंसाइल लोडिंग, या फिर हम कंप्रेशन अप्लाई करके टेस्ट कर सकते हैं P, P in tension apply कर सकते हैं या पी इन कंप्रेशन अप्लाई कर सकते हैं। अलग-अलग लोड अप्लाई करके हम टेस्ट कर सकते हैं, टेंसाइल लोडिंग या कंप्रेसिव लोडिंग। होता क्या है सुनिए, जब आप टेंसाइल लोडिंग अप्लाई करते हो मेंबर में इलोंगेशन देखने को मिलता है। जब इलो-, जैसे माइल्ड स्टील के केस में देखा अल्टीमेट पॉइंट के बाद क्या होना शुरू हो जाता है, नेकिंग चालू हो जा-, होना चालू हो जाता है, मतलब क्रॉस सेक्शन एरिया रिड्यूस हो रही होती है। समझ में आ रहा है? इलोंगेशन होगा तो देखो मटेरियल का जो वॉल्यूम है वो तो कांस्टेंट है ना, इस स्पेसिमेन का वॉल्यूम इज कांस्टेंट। वॉल्यूम कितना है तुम्हारा, A naught into L naught, this is cross section area into length, this is the volume of the material and it is constant. आप अलग से नया कोई मटेरियल वगैरह तो ऐड नहीं कर रहे हो इसमें, तो वॉल्यूम कंजर्व्ड है, volume is your constant. Now you are applying tension forces, length increase होगी तो वो कांस्टेंट वॉल्यूम को मेंटेन करने के लिए, वॉल्यूम कंजर्वेशन के रूल को सेटिस्फाई करने के लिए क्या होना चाहिए, क्रॉस सेक्शन एरिया उसका रिड्यूस होना चाहिए, डिक्रीज हो जाएगा, क्रॉस सेक्शन एरिया डिक्रीज होगा at any point of, at any time in test, है ना। अगर आप टेंसाइल लोडिंग लगाएँ तो इलोंगेशन देखने को मिल रहा है और cross section area at the same time decrease हो रही है। सिमिलरली आप सोचो कि कंप्रेसिव लोड लगा रहे हो, तो कंप्रेसिव लोड लगाओगे तो क्या होगा, लेंथ में रिडक्शन होगी। जब लेंथ में रिडक्शन होगी तो मटेरियल में बल्जिंग होगा, मटेरियल कंप्रेस होके बल्ज कर जाएगा, क्रॉस सेक्शन एरिया इंक्रीज हो जाएगी to satisfy that constant volume law. समझ में आ रहा है? तो at any point during test in compression आपका क्रॉस सेक्शन एरिया ज्यादा ही देखने को मिलेगा as compare to what original. लेकिन टेंशन में at any point during test आपको क्रॉस सेक्शन एरिया कम ही देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू ओरिजिनल। दो बातें क्लियर। अब सुनो मेरा बात, स्ट्रेस जो होता है क्या होता है, load divided by cross section area basically. अब ये जो लोड है ये टेंशन का हो सकता है या फिर कंप्रेशन का हो सकता है, एक एक करके देखेंगे। मान लो मान लो चलो इंजीनियरिंग स्ट्रेस, सबसे पहले ये समझो इंजीनियरिंग स्ट्रेस, इसको हम कैलकुलेट करते हैं based on original cross section area P upon A naught. हमेशा चाहे कंप्रेसिव लोड हो वो पी या टेंसाइल लोड हो वो P, P upon original cross section area का कॉन्सेप्ट को यूज करके हम इंजीनियरिंग स्ट्रेसेस को कैलकुलेट करते हैं। नाउ एक्चुअल या ट्रू स्ट्रेस को हम कैलकुलेट करेंगे by using the instantaneous cross section area, that is at any point of time in test जो क्रॉस सेक्शन एरिया है स्पेसिमेन का, आपको वो यूज करना है। जैसे टेंशन टेस्ट होगा तो उसमें क्रॉस सेक्शन एरिया कम देखने को मिलेगा, तो अगर क्रॉस सेक्शन एरिया कम देखने को मिलेगा तो सोचो सेम स्ट्रेन वैल्यू पे, है ना, at same strain value stress strain curve क्या होता है, ऐसा कोई मटेरियल का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व ऐसा है, तो मान लीजिए सेम स्ट्रेन वैल्यू, डिफॉर्मेशन का वैल्यू आपका फिक्स कांस्टेंट, इसी स्ट्रेन वैल्यू पे इतना डिफॉर्मेशन हुआ है मटेरियल में, ये रिकॉर्ड कर रहे हो, इस डिफॉर्मेशन के करस्पॉन्डिंग देख रहे हो। जब स्ट्रेस इंजीनियरिंग निकालोगे तो लोड कितना है divided by original cross section area क्या है वो करके आप इंजीनियरिंग वाला स्ट्रेस निकालेंगे। बट एक्चुअल अगर आपको स्ट्रेस की वैल्यू बतानी है तो इस डिफॉर्मेशन के करस्पॉन्डिंग, मान लो टेंशन, टेंशन टेस्ट है, तो इस डिफॉर्मेशन के करस्पॉन्डिंग क्या क्रॉस सेक्शन एरिया है स्पेसिमेन का, जिस पॉइंट पे आप ऑब्जर्वेशन ले रहे हैं क्या क्रॉस सेक्शन एरिया है स्पेसिमेन का, वो यूज करना है इंस्टेंटेनियस क्रॉस सेक्शन एरिया। तो वो अगर टेंशन टेस्टिंग है तो वो ए नॉट से तो कम ही होगा हमेशा, अगर टेंशन टेस्ट है तो वो ए नॉट से हमेशा कम होगा, तो जो एक्चुअल स्ट्रेस की वैल्यू मिलेगी एट सेम डिफॉर्मेशन वो आपको ज्यादा मिलेगी इन टेंशन, समझ रहे हो? तो जो कर्व आपको कर्व बनना चाहिए वो कैसा बनेगा, इस तरह का कुछ आपका कर्व ये बन जाएगा टेंशन में, ये इंजीनियरिंग वाला और ये एक्चुअल वाला, जब टेंशन टेस्ट हो रही है। लेकिन at the same time compression में इनको अलग से बनाएँगे डायग्राम को, है ना, अभी जस्ट समझा रहा हूँ, इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, अभी तो मैं डेरिवेशन कुछ किया भी नहीं हूँ, एक दे रहा हूँ आइडिया, है ना, इन सब चीजों को लिखने की जरूरत नहीं है, बस समझा रहा हूँ, बात कर रहे हैं हम लोग, है ना, ताकि मैं आगे का कंटेंट अभी चालू कर पाऊँ इस पे। लेकिन at the same time compression, compression के केस में क्या होगा, क्रॉस सेक्शन एरिया इंक्रीज हो जा रही है due to reduction in length of the member, तो जो एक्चुअल स्ट्रेस आप निकालोगे वो इंजीनियरिंग स्ट्रेस से कम देखने को मिलेगा। समझ में आ रहा है बात? ठीक है, तो ये चीजें होती हैं। और एक चीज मैं आपको और बताता हूं, देखो एक एजम्पशन एजम्पशन हमने बताया था जब हम सोम का पेपर चालू किए थे कि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के अंदर, स्ट्रक्चर के अंदर जितने भी डिफॉर्मेशंस हम पढ़ते हैं, जो भी डिफ्लेक्शंस वगैरह निकालते हैं, सोम स्ट्रक्चर दोनों पेपर में जो भी एनालिसिस करके डिफॉर्मेशन वगैरह निकालते हैं, वो सभी इलास्टिक होते हैं। Elastic deformations and elastic deformations are very negligible in magnitude. Elastic deformation in the sense, कोई एक्सियल मेंबर है उस पर एक्सियल लोडिंग लगाया हो लेंथ इंक्रीज हो गया, मतलब टेंशन लगाया हो लेंथ इंक्रीज हो गया, या कंप्रेशन लगाया हो कॉन्ट्रैक्शन हो गई। तो ये सारे जो इलोंगेशन या कॉन्ट्रैक्शन ये इलास्टिक इन नेचर है। उसी तरह मान लीजिए ट्रांसवर्स लोडिंग है, बेंडिंग हो गया, तो जो बेंडिंग के कारण डिफ्लेक्शन आपको देखने को मिल रहा है, slope and deflection in the member, वो इलास्टिक इन नेचर है। हम ये कंसिडर करके चल रहे हैं, ये एज्यूम करके चल रहे हैं in Som and structure analysis. तो मोटा मोटी अपना जो ये डिफॉर्मेशंस वगैरह है जिसका स्टडी करते हैं सोम स्ट्रक्चर दोनों के पेपर में, these are elastic in nature. मतलब जो भी लोड आपने मेंबर पे लगा रखा है जिस कारण से वो डिफॉर्मेशन आपको मिल रहा है, आप लोड रिमूव कर देंगे, वो डिफॉर्मेशन खत्म, मेंबर में जो भी शेप चेंज हुआ था वो शेप चेंज खत्म हो जाएगा, vanish, member will come to its original shape and size. बात ये क्लियर है। दूसरा बात सुनो, जो इलास्टिक डिफॉर्मेशन है इनकी मैग्नीट्यूड काफी कम होते हैं, इनका मैग्नीट्यूड काफी कम है, इनका वैल्यू काफी कम है, बहुत छोटे छोटे डिफॉर्मेशन होते हैं। Up to elastic limit member में जो भी डिफॉर्मेशन आपको देखने को मिल रहा है उसका मैग्नीट्यूड काफी कम है। तो अगर मान लीजिए डिफॉर्मेशन का मैग्नीट्यूड ही काफी कम, इसलिए कम है ना, क्यों कम है? क्योंकि इलास्टिक लिमिट के करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन जो है वो बहुत कम है। कहने का मतलब है, देखो अभी हमने जो माइल्ड स्टील का पढ़ा वो तो मैंने ऐसे सुला के दिखा दिया आपको, लेकिन रियलिटी में वो ऐसा होता नहीं है। आपको बस पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए वो स्लोप वगैरह स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का, इसलिए वो इस तरह से सुला दिया था। लेकिन एक्चुअली में अगर बात करोगे तो ये लगभग वर्टिकल ही होती है इस तरह से, फिर ये, ये ऐसा है ना। तो इलास्टिक लिमिट के करस्पॉन्डिंग, इलास्टिक लिमिट यहां पर कहीं पर है, तो इसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रेन देखो, ये स्ट्रेन बहुत ही कम। तो इलास्टिक लिमिट तक में जो डिफॉर्मेशन आपको देखने को मिल रहा है, इलास्टिक स्ट्रेन वगैरह, वो डिफॉर्मेशन की मैग्नीट्यूड होती है बहुत कम सब। तो जब डिफॉर्मेशन की मैग्नीट्यूड कम है तो जो शेप, शेप वगैरह है उसमें क्या ही चेंजेस आया होगा। अगर विद इन इलास्टिक लिमिट ही अगर हम बात करें, इलास्टिक डिफॉर्मेशन का ही बात करें, तो मान लो मेंबर में इलास्टिक डिफॉर्मेशन ही हो रहा है, तो वो थोड़ा सा इलास्टिक डिफॉर्मेशन हुआ है, तो उसके कारण मेंबर के क्रॉस सेक्शन एरिया में कोई चेंज, सिग्निफिकेंट चेंज देखने को मिलेगा क्या? नहीं मिलता था।
नहीं मिलता। मतलब अगर deformation with in elastic limit है आपका, है ना, तो ऐसे केसेस में original cross section area and deformation होने के बावजूद भी जो मेंबर का क्रॉस सेक्शन एरिया है वो लगभग अप्रोक्सीमेटली इक्वल होते हैं। There is no significant change between them. और Som और स्ट्रक्चर की स्टडी में हम चूंकि इलास्टिक डिफॉर्मेशंस को ही कंसिडर करते हैं और इसके बाद वाला पूरा कर्व को नेग्लेक्ट कर दिया जाता है, तो इसलिए Som और स्ट्रक्चर की स्टडी में जो भी स्ट्रेसेस वगैरह देख रहे हो वो इंजीनियरिंग स्ट्रेसेस होते हैं। लॉजिक क्लियर है? वो इंजीनियरिंग स्ट्रेसेस होते हैं, मतलब जो भी हम स्ट्रेस वगैरह कैलकुलेट कर रहे होते हैं वो कैलकुलेट करते हैं based on original cross section area. समझ में आया बात? Based on what? Original cross section area. क्यों? क्योंकि हम, हमारा एजम्पशंस है, हम इलास्टिक लिमिट के अंदर ही डिफॉर्मेशंस को रखते हैं Som एंड स्ट्रक्चर में, इससे ज्यादा डिफॉर्मेशन होने नहीं देंगे मेंबर में। समझ में आ रहा है? और डिजाइन थ्योरी भी इसी कॉन्सेप्ट पर आगे चल के बेस्ड है। ओके, तो इसलिए जो स्ट्रेस होता है वो इंजीनियरिंग स्ट्रेस होता है, जिसका मतलब जो एनालिसिस करते वक्त हम कैलकुलेट करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक्चुअल स्ट्रेस वगैरह को कैलकुलेट नहीं किया जाता है, जहां जरूरत पड़ती है वो करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपका मेंबर का एकदम परफेक्ट बिहेवियर ही जानना है कि एक्चुअल स्ट्रेस और इंजीनियरिंग स्ट्रेसेस के बीच में क्या बिहेवियर है, वो बिहेवियर किसी ने देखा, किसी ने स्टडी किया, इसलिए आज हम इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं। तो एक्चुअल स्ट्रेस स्ट्रेन एनालिसिस भी होती है जब हाई लेवल डिजाइन होता है तो। ओके, मतलब आप कोई अलग ही थ्योरी चेक कर रहे हो, मतलब मटेरियल के एकदम परफेक्ट बिहेवियर आप निकाल रहे हो, तो ऐसे केसेस में आप स्टडी करते हो एक्चुअल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का। क्लियर है? लेकिन इन जनरल जो अकॉर्डिंग टू थ्योरी अगर हम चलेंगे तो deformations are limited within elastic limit and उतने डिफॉर्मेशंस पे जो क्रॉस सेक्शन एरिया में चेंजेस है those are insignificant, hence the engineering stress strain curve and the actual stress strain curve are parallel to each other. भाई आप कह लो सुपर इम्पोज, एक दूसरे के ऊपर ही रहता है, क्योंकि स्ट्रेसेस के वैल्यू ही सेम आएंगे ना। ये एरिया में ज्यादा सिग्निफिकेंट चेंजेस, चेंजेस ही नहीं है, ये ए आई और ए नॉट के बीच में ज्यादा डिफरेंस है ही नहीं। जब ए नॉट और ए आई के बीच में ज्यादा डिफरेंस होगा तब स्ट्रेस के वैल्यूज में ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जब वो ए नॉट और ए आई नियरली इक्वल होंगे तब स्ट्रेस के बीच में आपको ज्यादा वैल्यू देखने को, स्ट्रेस के बीच में ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा नहीं। समझे बात? ये चीजें हैं। तो इन सब चीजों को अब हम देखते हैं, एक इक्वेशन हम डिराइव करेंगे, उस इक्वेशन को समझते हैं। ओके, चलिए, ये लिखने की जरूरत नहीं है।
हेडिंग तो आपने डाल ही लिया था, ये दो सेंटेंस पहले आप लिख लीजिए। Engineering stresses are calculated based on original cross section area of specimen tested, है ना, मतलब इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं sigma naught and sigma naught is equal to load. Load तो वही दोनों में सेम, इंजीनियरिंग में और एक्चुअल के कैलकुलेशन में लोड का value same, divided by original cross section area A naught. इस तरह से ये फॉर्मूला बनता है। एक्चुअल या true stress is calculated based on instantaneous cross section area of specimen under test, है ना, और इसको हम सिग्मा ए से रिप्रेजेंट करते हैं। It is equal to what, load is same divided by A I, instantaneous cross section area. ठीक है, समझ में आ रही है चीजें, दो सेंटेंस क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। लेट्स सपोज कोई एक मेंबर है, इसको आप टेस्ट करने जा रहे हैं, इसका ओरिजिनल लेंथ जो था वो था एल नॉट, ठीक है। अब इस पे आप टेस्ट करने जा रहे हैं, आ, आप एक बार टेंशन लोड लगाएँगे, दूसरा हम कंप्रेशन, दोनों के लिए देख रहे हैं, है ना। तो आप अगर टेंशन लोड लगाते हो, ओके, लेट्स सपोज, तो आपको क्या देखने को मिलेगा, अगर आप टेंशन लोड लगा रहे हैं तो आपको ये देखने को मिलेगा कि मेंबर में कुछ इलोंगेशंस हो गए हैं, डेल्टा हो गया है, कुछ इलोंगेशंस होगा due to application of tension loading. So at any particular any point of time in test, अगर मैं पूछूँगा उसका लेंथ क्या है, तो आप बोलोगे that is your instantaneous length L I which is equal to L naught. मैं यहाँ पे अब जनरलाइज कर देता हूँ इक्वेशन को, L naught plus minus delta, L naught plus minus delta, delta मतलब जो भी इलोंगेशन या कॉन्ट्रैक्शन हुआ है, डेल्टा इक्वल टू डिफॉर्मेशन लिख देता हूँ सीधा, डिफॉर्मेशन। डिफॉर्मेशन ये दो तरह का हो सकता है, इलोंगेशन या contraction. Elongation under tensile loading, contraction under compressive loading. और एल नॉट क्या है, original length of the member, original length of member, length of member. L I क्या है, इंस्टेंटेनियस लेंथ ऑफ मेंबर, ठीक है, instantaneous length of member. Okay, similarly A naught क्या है, original cross section area of member. A I क्या है, instantaneous cross section area of member. ये दो बातें भी आपको क्लियर है। अब एक चीज देखो यहाँ पे, जो हम प्लस साइन यूज करेंगे, ये जो जनरलाइज्ड फॉर्मूला आपको मैंने बताया, इसमें जो मैं प्लस साइन यूज करूँगा ये तब यूज करूँगा मैं जब मैं टेंसाइल लोडिंग लगा रहा हूँ टेंशन के लिए। माइनस साइन यूज करूँगा अगर मैं कंप्रेसिव लोड लगा रहा हूँ।
कंप्रेशन। क्लियर है यहां तक बात साफ? ठीक। अब देखो डेरिवेशन आगे कंटिन्यू करता हूं। देखो यार, जो एक्चुअल स्ट्रेस है सिग्मा एक्चुअल या ट्रू स्ट्रेस कह लो, इसको हम कैसे लिख सकते हैं? सीधी बात, load divided by instantaneous cross section area A I. अगर मैं थोड़ा सा रीअरेंजमेंट करूं तो मैं इसको लिख सकता हूं P divided by A naught original cross section area into A naught divided by A I. Can I write like this? Yes, I can write like this. तो क्या ये sigma A equal to P by A naught sigma naught which is nothing but engineering stress into A naught upon A I नहीं हो जाएगा? हो गया। अब ये A naught upon A I का क्या वैल्यू है, ये हम कैसे पता लगाएंगे? तो हम यहाँ पे वॉल्यूम कंजर्वेशन का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। From volume conservation, volume conservation मतलब डिफॉर्मेशन से पहले जो वॉल्यूम था, डिफॉर्मेशन के बाद जो वॉल्यूम है, दोनों सेम है। Volume before deformation is equal to volume after deformation, that is volume is constant, volume equal to constant. बहुत जगह यूज होगा फ्लूइड वगैरह में सब में। तो वॉल्यूम इक्वल टू कांस्टेंट अगर है तो बिफोर डिफॉर्मेशन क्या volume? Original length into original cross section area. After deformation क्या volume? Instantaneous length into instantaneous cross section area. यही ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो? इसका मतलब ये हुआ, हम जैसे A naught upon A I हमको बतानी है, तो ये क्या L I upon L naught नहीं हो जा रहा? हो जा रहा। तो ये L I upon L naught यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देते हैं इस तरफ। तो मैं लिख सकता हूँ sigma A equal to, pencil का थिकनेस कम कर लूँ ताकि इसी पेज में सब हो जाए, sigma naught into L I upon L naught. Can I write like this? I can write it. Can I write sigma naught into L I का वैल्यू क्या था? L naught plus minus delta by L naught लिख सकते हैं। क्या इसको अगर थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो sigma naught into one plus minus delta by L naught लिख सकते हैं, बिल्कुल लिखा जा सकता है। अब ये डेल्टा बाई एल नॉट क्या है? Delta by L naught is engineering strain.
समझ में आ रहा है? इंजीनियरिंग स्ट्रेन मतलब अगर मैं यहाँ पे कुछ पैरामीटर आपको डिफाइन करूं, जैसे कि अगर मैं बोलूं एक्चुअल स्ट्रेन अपसाइन ए, इसको मैं क्या बोलूंगा, एक्चुअल और ट्रू स्ट्रेन, ट्रू स्ट्रेन, तो ये क्या होगी, it will be deformation by instantaneous length. अगर मैं बोलूं engineering strain, sorry epsilon naught, engineering strain epsilon naught, engineering strain, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा delta by original length of the member. ऐसा अगर मैं बोलूं आपको एक्चुअल स्ट्रेस, एक्चुअल स्ट्रेस या true stress equal to load upon instantaneous cross section area. अगर मैं आपको बोलूं इंजीनियरिंग स्ट्रेस, ये क्या हो जाएगा, load upon original cross section area. Delta क्या है, deformation, elastic deformation under load, elastic deformation under load, यही आपका डेल्टा है ना। तो डेल्टा अपॉन एल नॉट को हम अपसाइन नॉट लिख सकते हैं, इंजीनियरिंग स्ट्रेन। तो पुट करते हैं भाई इससे पहले वाले इक्वेशन में जो हम इक्वेशन डिराइव कर रहे थे, तो पुट करेंगे तो sigma naught into one plus minus epsilon naught, ये मेरा फॉर्मूला बन जाएगा। तो क्या फॉर्मूला बन गया फाइनली, इंजीनियरिंग और एक्चुअल स्ट्रेस स्ट्रेन के बीच में क्या रिलेशनशिप बन गया, the relationship what we get, I am writing it in bracket which is very important, sigma A is equal to sigma naught one plus epsilon naught, one plus minus epsilon naught. अब यहाँ पे देखो प्लस भी है माइनस भी है, तो मैंने आपको बोला था जो प्लस हम यूज करेंगे टेंशन के लिए यूज करेंगे, माइनस जो यूज करेंगे वो कंप्रेशन के लिए यूज कर रहे होंगे। मैंने आपको पहले लिखवा दिया इससे पहले, ठीक है। अब चलो इस रिलेशनशिप को डिकोड करते हैं, इसको यूज करते हैं, फिर ग्राफ प्लॉट करते हैं। देखो ये रिलेशनशिप सही है कि नहीं जज कर लेते हैं। जैसे कि फॉर टेंशन, मान लीजिए स्पेसिमेन के ऊपर आप टेंसाइल लोडिंग अप्लाई की हो और टेस्टिंग चल रहा है फॉर टेंशन, तो क्या हो जाएगा टेंशन के लिए, प्लस साइन यूज करोगे तो sigma actual is equal to what, sigma naught one plus epsilon naught, means sigma A is greater than sigma naught.
टेंशन में at a particular deformation value, deformation कितना, deformation equal to epsilon naught का डिफॉर्मेशन है, इसी डिफॉर्मेशन वैल्यू पे है ना जो एक्चुअल स्ट्रेस है that is greater than engineering stress under tension. लेकिन फॉर कंप्रेशन अगर हम बात करें, अच्छा चलो वो बात करने से पहले मैं स्ट्रेस स्ट्रेन इसका प्लॉट कर देता हूँ। एक नॉर्मल अगर स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व हम प्लॉट करने चलेंगे, ठीक है, स्ट्रेस स्ट्रेन बिहेवियर शो करने चलेंगे, तो ये देखिए हम वाई एक्सिस के अलोंग स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स एक्सिस के अलोंग स्ट्रेन को रिप्रेजेंट करते हैं। सिमिलरली यहाँ पर भी वाई एक्सिस है, इसके अलोंग स्ट्रेस को रिप्रेजेंट कर देंगे, यहाँ पर भी वाई एक्स एक्सिस है, इसके अलोंग स्ट्रेन को रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है। तो देखो अगर मैं टेंशन में बात कर रहा हूं, है ना, तो ये मान लो किसी मटेरियल का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व बनाइए, ओरिजिन है ओ पॉइंट, तो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व टेंशन में ये कुछ इस तरह का आ गया, ये आपका इंजीनियरिंग वाला है, लेट्स सपोज इंजीनियरिंग वाला है, और ये टेंशन साइड में आप टेस्टिंग कर रहे हो, लेट्स सपोज ये टेंशन का के लिए मैं डायग्राम बना रहा हूँ। सिमिलरली मान लो कंप्रेशन साइड पे भी आपने टेस्टिंग किया और कंप्रेशन साइड पे भी जो इंजीनियरिंग वाला है वो कुछ स्ट्रेस स्ट्रेन बिहेवियर ऐसा आपको देखने को मिल रहा है। ये मान लो कंप्रेशन साइड का है, ये कंप्रेशन साइड का है, है ना। मतलब देखो यार मैं ऐसे नीचे बना दिया ताकि मेरे को एक ही डायग्राम में दोनों बिहेवियर शो करना है, टेंशन टेस्ट कंप्रेशन टेस्ट का, है ना, इसलिए बना दिया, समझना ग्राफ को। तो ये इंजीनियरिंग वाला कर्व है, इंजीनियरिंग, क्लियर है। अब देखो बात समझो, टेंशन में क्या हो रहा है, टेंशन में ये हो रहा है at a deformation value, let suppose ये है आपका deformation, at this deformation value जो इंजीनियरिंग स्ट्रेस है वो सिग्मा नॉट है अगर, तो इसी डिफॉर्मेशन वैल्यू पे जो एक्चुअल स्ट्रेस है वो सिग्मा ए है, ज्यादा है सिग्मा नॉट से। तो टेंशन में जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व चलेगा एक्चुअल वाला, वो कुछ यूं इस तरह से डेविएट हो जाएगा, दिस इज योर एक्चुअल, क्योंकि एट सेम डिफॉर्मेशन आपको ज्यादा स्ट्रेस देखने को मिल रहा है। देखिए स्ट्रेस एक्सिस पे इसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रेस अगर सिग्मा नॉट है, है ना, तो यहाँ पे स्ट्रेस आपको सिग्मा ए देखने को मिल रहा है, तभी जाके ये कंडीशन अपना वैलिड हो पाएगा, sigma A is greater than sigma naught, समझा। सेम कंप्रेशन के लिए अगर बात करें अब, फॉर कंप्रेशन, फॉर कंप्रेशन देखो यार माइनस साइन यूज करेंगे तो sigma actual equal to at deformation value sigma naught one minus epsilon naught, मतलब क्या रिजल्ट निकल रहा है, रिजल्ट ये डिक्रीज हो रहा है ना, है ना, रिजल्ट ये कि sigma A is less than sigma naught, मतलब कर्व जो बनेगा कंप्रेशन साइड पे वो इस, इसके ऊपर बनेगा ऐसा, this will be the actual curve.
तभी ना at a deformation value, let suppose ये डिफॉर्मेशन का वैल्यू है, तो ये एक्चुअल वाला स्ट्रेस सिग्मा ए, तो ये इंजीनियरिंग वाला स्ट्रेस सिग्मा नॉट, तभी ये रिलेशन बन पाया कि sigma naught is greater than sigma A, समझे। तो इस तरह का डायग्राम, इस तरह का बिहेवियर आपको देखने को मिलता है, है ना। अब ये जो डिफरेंसेस है, मतलब ये जो डिफरेंसेस कहने का मतलब है, जब हम स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व का टेस्टिंग कर रहे हैं, टेंशन में कर रहे हैं और कंप्रेशन में कर रहे हैं, तो जो एक्चुअल स्ट्रेसेस हैं, और बेसिकली खास एक्चुअल स्ट्रेस में तो डिफरेंस देखने को मिल ही रहा है, और खास करके आपको इंजीनियरिंग मतलब सॉरी यील्ड स्ट्रेसेस में भी डिफरेंस देखने को मिल रहा है। देखो यार, ये एक्चुअल वाला कर्व को पकड़ के चलो, इंजीनियरिंग वाला नहीं, एक्चुअल वाला कर्व को अभी पकड़ के चलो, उस पर हम बात कर रहे हैं। जब हम टेंशन टेस्ट कर रहे हैं तो एक्चुअल वाला कर्व इंजीनियरिंग के ऊपर है, जब कंप्रेशन कर रहा है एक्चुअल वाला कर्व इंजीनियरिंग के इधर भी ऊपर ही हम दिखा रहे हैं, लेकिन जो वैल्यूज है वो लेस है, है ना। तो स्ट्रेसेस के वैल्यू में जब यील्ड स्ट्रेस का वैल्यू तुम देखोगे, यील्ड स्ट्रेसेस का, तो सिग्मा टेंशन साइड में जो एक्चुअल वाला कर्व है वो कर्व जो यील्ड स्ट्रेस शो कर रहा हो, शो कर रहा होगा वो कुछ और होगा। कंप्रेशन साइड में जो एक्चुअल वाला कर्व है ये जो यील्ड स्ट्रेस शो कर रहा होगा ये कुछ और होगा। तो ये स्ट्रेसेस के वैल्यू में है ना डिफरेंसेस देखने को मिल रहा है। तो ये जो बिहेवियर का स्टडी किया था कि जो स्ट्रेसेस के वैल्यू है उसमें डिफरेंसेस देखने को मिलता है, इसका जो स्टडी किए थे वो उनका नाम था बॉस्चिंजर, और इस बिहेवियर को हम बोलते हैं बॉस्चिंजर इफेक्ट, इस इफेक्ट को है ना बॉस्चिंजर इफेक्ट। तो ये नाम याद रखना, एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, ओके। तो ये चीज लिखवा देंगे। बाकी ये अभी उतार लो, डेरिवेशन उतार लिया है, ये उतार लिया है, डायग्राम बना लो, स्टेटमेंट लिखवाता हूँ। चलो यार इस स्टेटमेंट को लिखना है, लिखिए, इन टेंशन ट्रू और actual stress is always greater than engineering और नॉर्मल नॉमिनल स्ट्रेस। देखो इंजीनियरिंग स्ट्रेस को हम नॉमिनल स्ट्रेस भी कहते हैं, नॉमिनल स्ट्रेस स्ट्रेन या इंजीनियरिंग स्ट्रेस स्ट्रेन, एक्चुअल वाला ट्रू और actual stress strain. In compression true और actual stress is always less than the engineering और नॉमिनल स्ट्रेस, ठीक है। जो अभी हमने देखा कर्व के माध्यम से वही चीज मैंने बताया। एक चीज यहाँ पे ध्यान दो, सुनना बात, अंदर की बात सुनो, सुनो बात सुनो। देखो ये जो इक्वेशन मैंने डिराइव किया कि sigma actual equal to sigma naught into one plus minus epsilon naught, ये इक्वेशन वैलिड है फॉर इलास्टिक डिफॉर्मेशन ओनली।
अगर प्लास्टिक डिफॉर्मेशंस होगा, ठीक है, लेट्स सपोज, मतलब इस इक्वेशन को डिराइव करते वक्त केवल इलास्टिक डिफॉर्मेशंस को ही कंसिडर किया गया है, तभी कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम हो सकता है, समझे क्यों? इलास्टिक लिमिट के विद इन लोड है, मतलब यील्ड रीच हुआ नहीं है, मतलब मटेरियल में कोई क्रैक वगैरह नहीं आया है। क्रैक आएगा बाबू तब ना दो पार्टिकल सेपरेट होंगे और उनके बीच में थोड़ा सा स्पेस बढ़ेगा, तब ना ओवरऑल वॉल्यूम चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। पहले जो वॉल्यूम था, अब चूँकि डिफरेंट डिफरेंट क्रैक्स हो रहे हैं तो मटेरियल का वॉल्यूम कहीं ना कहीं चेंज हो रहा है, क्योंकि क्रैक सरफेस पे अंदर हर जगह क्रैक डेवलपमेंट होगा, मॉलिक्यूल सेपरेट होंगे, तो वॉल्यूम चेंजेस होता है। जब प्लास्टिक डिफॉर्मेशन होएगा वॉल्यूम चेंजेस होगा, तो वहाँ पे वॉल्यूम कंजर्वेशन वाली सिस्टम नहीं चलेगी in case of plastic deformation. But अगर deformation are within elastic then volume conservation is applied. तो यहाँ पे हमने चीजों वॉल्यूम कंजर्वेशन वाला कॉन्सेप्ट यूज कर रखा है, समझ रहे हो बात को? तो ये इक्वेशन में हमने प्लास्टिक डिफॉर्मेशन अगर हो रहे हैं तो उसमें अगर जो वॉल्यूम चेंजेस हो रहे हैं उसको नेग्लेक्ट करके ये इक्वेशन को डिराइव किया। लिखने की जरूरत नहीं है, लॉजिकल चीज है, दिमाग में याद रखना, ठीक है। कोई एग्जाम में नहीं पूछता है, बस नॉलेज के लिए, ज्ञान विज्ञान के लिए बता दिया, ओके, इससे ज्यादा और कुछ जरूरत नहीं है इसमें। चलो लिखो आगे, note, in actual stress strain behaviour of material, खास करके जैसे ये माइल्ड स्टील एफ टू फिफ्टी का हम बात कर रहे हैं, it has been observed that the yield stress of material is higher in tension test and apparently it so reduced yield stress in compression test for mild steel. Of mild steel नहीं, फॉर कर दो, हाँ ऑफ ठीक है, compression test of mild steel, ठीक है। मतलब जो यील्ड स्ट्रेस की वैल्यू है टेंशन में कुछ ज्यादा, कंप्रेशन में कुछ कम, और सेम मटेरियल, बस हम लोडिंग कंडीशन चेंज कर रहे हैं। तो ये जो डाइवर्जेंस है इसके ऊपर किसी का दिमाग गया, नजर गया, वो थे बॉस्चिंजर साहब। This divergence between tension and compression result is observed by Bauschinger साहब and is called as Bauschinger effect. उन्होंने डाइवर्जेंस को स्टडी किया, देखो नजर गया मतलब पूरा हिस्ट्री निकाला उसका, तो वो हिस्ट्री अपने की जरूरत नहीं है, अपन बीटेक है, डिप्लोमा है, वो हिस्ट्री अपने को चाहिए MTECH में, हायर रिसर्च में, क्योंकि वो रिसर्च वाली टॉपिक है। बस अपने को ये इफेक्ट मालूम होना चाहिए कि इसके ऊपर स्टडी हो चुकी है और वो स्टडी किसने किया है, बॉस्चिंजर साहब ने किया है।
है ना, कि जो माइल्ड स्टील है उस पर टेंसाइल लोड लगा के टेस्ट कर रहे हैं तो जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व बन रहा है उसमें जो यील्ड स्ट्रेस की वैल्यू मिल रही है वो कुछ और है, वो कुछ ज्यादा होती है, 250 से ज्यादा है, है ना, और जो कंप्रेशन में वो 250 से कम मिलता है बेसिकली। तो जो यील्ड स्ट्रेस के बीच में वेरिएशन देखने को मिल रहा है वो क्यों मिल रहा है? एक्चुअल स्ट्रेस स्ट्रेन बिहेवियर में, इंजीनियरिंग या नॉमिनल वाले में नहीं, एक्चुअल स्ट्रेस स्ट्रेन बिहेवियर में। अंडरलाइन कर लो बाबू इसको भी। इसका छान पड़ताल की, छान पड़ताल किए बॉस्टिंजर साहब ने, पूरा डिटेल उसका इतिहास पे गए, मॉलिकुलर लेवल पे गए, लोडिंग पैटर्न पे गए, सब चीजों को स्टडी करने के बाद एक बहुत बढ़िया जर्नल उन्होंने पब्लिश किया था, वहीं का ये नोट पॉइंट। तो अपने को नोट पॉइंट मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो इसी के साथ बहुत बड़ा पोर्शन हमने खत्म कर लिया, स्ट्रेस स्ट्रेन से रिलेटेड सारे बातें, सभी बातें हमने देखा, ठीक है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है अभी थ्योरी ही चलेगा। नेक्स्ट क्लास में हम क्या देखेंगे, डक्टिलिटी लिखवाऊंगा, ब्रिटलनेस लिखवाऊंगा, इलास्टिसिटी लिखवाऊंगा, प्लास्टिसिटी लिखवाऊंगा, टफनेस क्या होता है, रेजिलियंस क्या होता है, मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस क्या होता है, स्ट्रेन एनर्जी कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये सब टॉपिक चलेंगे। हार्डनेस क्या होती है, कौन कौन से टेस्ट इन्वॉल्व होते हैं हार्डनेस को कैलकुलेट करने में, ठीक है, इस तरह के ये सब टॉपिक अभी चलेंगे। फैटिग क्या होता है, हुक्स लॉ, ये सब चीजें आप चलेंगे। हुक्स लॉ हम जैसे ही पढ़े, फिर उसके बाद स्ट्रेस स्ट्रेन मैट्रिक्स के बारे में कुछ बताऊंगा, वो चीज जैसे ही खत्म हुआ फिर हम एक्सियल डिफ्लेक्शन निकालना चालू करें। तो एक्सियल डिफ्लेक्शन निकालना जैसे ही कैलकुलेट किए, बहुत सारा पोर्शन खत्म हो जाएगा चैप्टर 2 का, फिर बचेगा थर्मल स्ट्रेस स्ट्रेन का इंडिपेंडेंट टॉपिक, वो कवर करेंगे, चैप्टर 2 खत्म। फिर चलेंगे next chapter transformation of stress. मजा है सोम में, सोम पढ़िए अच्छे से, ठीक है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक चीजें समझ में आई बाबू लोग, नोट्स बना लो बढ़िया से। I am ending this class here only, okay, see you all next class. ये चैप्टर जैसे ही खत्म होगा फिर क्वेश्चन करवाता हूँ, और अभी तक यार जो भी क्वेश्चन मैं पूछूंगा सब बता ही दोगे। वही कार्बन के ऊपर डिपेंड करता हुआ चीजें, कार्बन इंक्रीज या डिक्रीज होगा तो क्या, Hysd और Fe two fifty के बीच में, इलास्टिक रबड़ के ऊपर क्वेश्चन, स्प्रिंग वगैरह के ऊपर क्वेश्चन, यही सब छोटा मोटा बेसिक बेसिक क्वेश्चन अभी तक मैं यही सब पूछेंगे आपसे। ये बॉस्टिंजर इफेक्ट वगैरह हो गया है ना, ये परसेंटेज इलोंगेशन वगैरह जो लिखवाया, कार्बन का परसेंटेज वगैरह जो लिखवाया, ये सब चीज अभी तक में क्वेश्चंस आपके बनते हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं। Objective question, theoretical, bit to bit होना चाहिए अपने को माइंड में, ठीक है। इसके आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्लास में। All the best.